Hey guys, welcome to Resource Point, myself Rishika और आज हम लोग यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं vision IAS की CRENT AFFAIRS जो हमारी अप्रैल मंथ की है। तो अप्रैल मंथ के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसमें सबसे पहली जो टॉपिक देखने वाले हैं वो एज़ यूजुअल हमारी POLITY एंड कॉन्स्टिट्यूशन होने वाली है। तो इसमें आप लोग देख सकते हो कि टोटल यहाँ पे सिक्स टॉपिक है इस बार। पंचायत एंड पेंडेमिक देखेंगे। सारी टॉपिक जो है लगभग आपको कोविड नाइन्टीन के इर्द गिर्द ही घूमते हुए दिखेगी। तो कोई ना कुछ कुछ यहाँ पे टॉपिक एक आपका अलग पॉइंट ऑफ व्यू भी है, जैसे कि रिजर्वेशन पॉलिसी है, साथ ही ऑनलाइन जस्टिस डिलीवरी है, क्योंकि ये भी आपका इसीलिए आया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन है तो सारी चीज़ें बंद है, लॉकडाउन है, तो इसलिए यहाँ पे ऑनलाइन जस्टिस डिलीवरी की बात की गई है। साथ ही गवर्नमेंट की जो एडवर्टीजमेंट है उसको कैसे रेगुलेट करना चाहिए इसके बारे में बहुत ही अच्छे से यहाँ पर लिखा गया है। तो बहुत ही डिटेल में मैं यहाँ पर आपको समझाने वाली हूँ फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ, साथ ही CRENT AFFAIRS भी यहाँ पर आपकी कंप्लीट होने वाली है। तो स्टार्ट करने से पहले हमारी अभी मार्च मंथ की भी चल रही है, मार्च की मैं बेसिक टॉपिक्स को कंप्लीट कर चुकी हूँ और कल जो है सोशल सोशल इश्यूज़ के ऊपर एक लेसन आई थी, तो उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछ लेती हूँ, फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पे लेसन स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे चार मेन क्वेश्चन है आपके लिए। तो सबसे पहले आपको ये बताना है कि सीजनल माइग्रेंट किसे कहते हैं, और हाँ जिसने नहीं देखा है प्लीज़ देख लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आई बटन पे मिल जाएगी, या फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में आकर देख सकते हो। आपकी पुरानी जितनी भी vision IAS की मंथली मैगजीन थी, पी टी थ्री सिक्सटी फाइव थी, सबको मैं यहाँ पे पब्लिक कर चुकी हूँ, आप लोग आराम से उसको देख सकते हो, रिविजन कर सकते हो। ओके, सेकंड क्वेश्चन है कि स्वच्छ मंच वेब पोर्टल बनाया गया था, तो इसका एम क्या है ये बताना है। थर्ड आपको बतानी है कि O D F, O D F plus और O D F plus plus, इन तीनों में क्या डिफरेंस है और ती-, इन तीनों में आपका मेन फंडा है क्या, ठीक है। फोर्थ आपको बताना है कि प्रधानमंत्री वन धन योजना ये किस चीज़ के बारे में है, यानी कि किस फील्ड के बारे में है और इसमें क्या रखा गया है, इसकी एम ऑब्जेक्टिव क्या है। जो भी आपको याद आ रहा है प्लीज़ उसको आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। तो मैं आशा करती हूँ कि आप लोग ये चार क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दोगे। अब चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज की POLITY लेसन। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने फर्स्ट आर्टिकल के साथ जो कि है पंचायत एंड पेंडेमिक। तो पंचायत आप लोग जानते हो, अगर POLITY पढ़े हो आप लोग, लेवल यहाँ पे एम lakshmikant पे बुक लिखी गई है, तो उसमें भी मैंने POLITY आपका पंचायत पूरी तरीके से कवर कर चुकी हूँ। तो आइए इसमें बेसिक चीज़ देखेंगे पूरी डिटेल में, लेकिन पहले ये समझने की कोशिश कीजिए कि न्यूज़ में क्यों है ये टॉपिक। तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो यहाँ पे अभी नेशनल पंचायती राज डे में यहाँ पे पंचायत के साथ इंटरेक्ट किए हैं और ये जो है यहाँ पे बताया गया कि लोकल गवर्नमेंट को यहाँ पे जो है उनके प्रोएक्टिव अप्रोचेज़ के लिए, यानी कि ये जो क्राइसिस निकल कर आया है इसको किस तरीके से फाइट करना है, तो इसमें जो लोकल गवर्नमेंट है, पंचायत वगैरह है, उनको यहाँ पे और भी ज़्यादा जो है आगे निकालने के लिए और, और भी ज़्यादा उनके साथ इसलिए इंटरेक्ट किया गया है कि अच्छे तरीके से हम लोग इस पेंडेमिक से लड़ सकें, है कि नहीं। तो इसलिए यहाँ पे न्यूज़ में आया। तो पंचायत आप लोगों को पता होना चाहिए कि सबसे पहली बात कि सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट किया गया था। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में पंचायत की जो आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिलती है वो अवेलेबल नहीं है, इसको अमेंडमेंट करके लाया गया है। इसमें टोटल आपकी जो है 29 सब्जेक्ट है। तो अब स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पे कुछ इंट्रोडक्शंस देख लेते हैं। बेसिक बेसिक यही है कि सेवेंटी थर्ड यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाया गया है, जिसमें ये मैंडेट किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन में कि पंचायत होनी चाहिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, इंटरमीडिएट लेवल पे और विलेज लेवल पे, जिससे कि हमारे इंस्टीट्यूशन हो सके सेल्फ गवर्नमेंट की। साथ ही साथ यहाँ पे आपका पावर और जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो भी प्रोवाइड किया गया है कि वो यहाँ पे प्लान कर सकते हैं, इंप्लीमेंट कर सकते हैं प्रोग्राम्स को, वो भी किस तरीके के प्रोग्राम्स को, तो सोशल जस्टिस के, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के, वो भी ग्रास रूट लेवल पे। साथ ही यहाँ पे more than three million elected representatives है, इंडियन लोकल गवर्नमेंट है और पंचायती राज जो है वो फोर फ्रंट है हमारे कंट्रीज़ के, जिसमें कि हम लोग इस पेंडेमिक के अगेंस्ट में फाइट कर रहे हैं, तो ये भी ध्यान रखना है। साथ ही साथ ये प्रो एक्टिव है, जो कि यहाँ पे हम लोग देख सकते हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने में इंफ्रास्ट्रक्चर्स है जिसके थ्रू लोगों को ट्रीट किया जा रहा है, मैसिव मूवमेंट यहाँ पे अरेंज किया जा रहा है, यानी कि फूड ग्रेन्स का। जैसे कि आप लोग देखे थे कि काफ़ी लोग जो है यहाँ पे बेघर हो गए थे, काफ़ी लोगों को यहाँ पे खाना नहीं मिल पा रहा था, क्योंकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स के जितने भी लोग हैं लॉकडाउन की वजह से सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हुआ है वही लोगों को हुआ है, क्योंकि अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स में आप लोग देखते हो कि वो लोग डेली कमाते हैं, डेली खाते हैं, तो उनका रोजी रोटी खत्म हो चुका था, तो वैसे लोगों को यहाँ पे फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करने की बात की जा रही थी। तो ये जितना भी कुछ यहाँ पे काम किया गया है, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर देने की बात की गई है, अरेंजमेंट यहाँ पे किया गया है मैसिव मूवमेंट का, और ये कम्युनिटी किचन्स के लिए किचन्स में जिसमें कि फूड ग्रेन्स अवेलेबल हो, यहाँ पे लोगों को खाना खिलाया जा रहा था स्टार्टिंग में, और साथ ही साथ जो हाइजीन और सोशल डिस्टेंसिंग है वो भी विलेज लेवल पे मेंटेन हो, तो ये सारा कार्यकाल जो है ना ये आपका पंचायती के अंदर में देखा गया है। साथ ही साथ यहाँ पे इमर्ज होता है एज ए ब्रिज, जो कि डिसीजन मेकर और जो कम्युनिटी के बीच में जो एक आपका ब्रिज देखने को मिलता है, एक आपका गैप देखने को मिलता है, वो पंचायती इसको पूरा करते हैं। साथ ही जो भी डिसीजंस यहाँ पे सरकार के द्वारा दिया जाता है उसको ग्राउंड लेवल पे आप देखोगे कि इंप्लीमेंट करने का जो हक है, इंप्लीमेंट करने का जो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पंचायती के अंदर आती है। तो देख लेते हैं कि इस पेंडेमिक में क्या रोल रहा पंचायत का। सबसे पहला है कि प्रैक्टिकल कंसिडरेशंस हुआ, यानी कि लोकल लेवल पे यहाँ पे नॉलेज जो है उसका प्रैक्टिकल कंसिडरेशंस हुआ, क्योंकि आप लोग देखते हो कि प्रॉक्सिमिटी के कारण यहाँ पे ड्यू टू उनके प्रॉक्सिमिटी के कारण पंचायत जो है ना यूजुअली यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होते हैं बहुत सारे सिटीजन से, क्योंकि गांव के एक गांव के मुखिया होते हैं, पंचायत होते हैं, तो क्या होता है कि कोई भी तरीके की अगर सिचुएशन आती है, कोई भी तरीके की, जैसे यहाँ पे आप लोग देखो कि वॉर सिचुएशन आ गई, अचानक से जो है इस तरीके का सरकार को ये फैसला लेना पड़ा कि लॉकडाउन करना है, और लॉकडाउन करना है तो यहाँ पे गाँव के लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ये कोरोना वायरस क्या होता है, कोरोना क्या है, लॉकडाउन क्या है, ये आपका जो है क्वारंटीन क्या है, ये सारी चीज़ें उनको समझ में नहीं आ रही थी। सैनिटाइज़र क्या है ये भी नहीं पता होता है गांव के लोगों को, मास्क क्यों यूज़ करना है, क्या है ये सारी चीज़ें, सोशल डिस्टेंसिंग क्या है, तो इतने सारे न्यू वर्ड्स भी निकल कर आए जिसको समझाना लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। लोग समझेंगे इस चीज़ को, अपने व्यवहार में लाएंगे, तभी वो लोग इस चीज़ को जो है ना एक्ट कर पाएंगे।
तो ये सारी चीज़ें थी। तो जो गाँव के लोगों को समझाना है, गाँव के लोगों को यहाँ पे जो है आपका अवेयरनेस फैलाना है, तो ये पहला पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आप देखोगे कि पंचायत ही करते हैं। और ये जो है ना आप लोग देखोगे कि घूम घूम के सारे यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी जो भी लोगों की ज़रूरत है, यानी कि लोगों को रहने की प्रॉब्लम हो रही है, लोगों को खाने की प्रॉब्लम हो रही है, तो ये सारी चीज़ों का प्रोवाइड कौन करते हैं, सारे नीड्स को फुलफिल कौन करते हैं, तो पंचायत करते हैं। कम्युनिटी लेवल इंगेजमेंट है, यानी कि सारे कम्युनिटी से इनका इंगेजमेंट होता है और साथ ही साथ ये अच्छा खासा काम करते हैं, यानी कि स्टेट लेवल से जो आपका ग्रास रूट लेवल तक है, ब्लॉक लेवल तक है, विलेज लेवल तक है, वहाँ पे सारी चीज़ों को प्रोवाइड करने के लिए पंचायत इज़ रिस्पॉन्सिबल। इसके साथ साथ आप देखोगे कि हर एक इंडिविजुअल को ट्रेस करना है जो कि स्टेट और डिस्ट्रिक्ट को क्रॉस किया है, क्योंकि आप लोग देखिए कि माइग्रेंट लेबर बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। लोग जो है ना जैसे ही लॉकडाउन हुआ था उसके कुछ समय के बाद से जो है वो अपने जगह को छोड़कर जो है अपने नेटिव प्लेस जाने लगे थे। जो माइग्रेंट लेबर थे वो अपने अपने घर लौटने लगे थे, तो ये भी होने लगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि पंचायत का यहाँ पर काम था कि कितने लोग यहाँ पर स्टेट या फिर डिस्ट्रिक्ट को क्रॉस करके जा रहे हैं, तो ये भी यहाँ पर ट्रेस किया गया। साथ ही यहाँ पर जो है ना कि कितने लोग उनके स्टेट में आ रहे हैं, उनके डिस्ट्रिक्ट में आ रहे हैं और कितने लोग छोड़ के जा रहे हैं, कितने फैमिली छोड़ के जा रहे हैं या फिर कितने लोग आ रहे हैं। और इस कम्युनिटी क्वारंटाइन के टाइम में ये सारी चीज़ें जो है ना आपके पंचायती के अंदर में था। तो ये पहली चीज़ हो गई। सेकंड है कि एडमिनिस्ट्रेटिव कंसंट्रेशंस कंसिडरेशंस भी यहाँ पे देखने को मिला, क्योंकि उनकी फंक्शंस बहुत ज़्यादा वेरी कर रही थी, फंक्शंस बहुत ज़्यादा मास नंबर पर काम किया जा रहा था। पंचायत मेंबर जो है वो नोडल पॉइंट होते हैं सोशल वेलफेयर प्रोग्राम के लिए और इनका जो है ना पावर होता है कि वो डायरेक्ट रीच कर पाते हैं, यानी कि लोगों को जो यहाँ पे बेनिफिशरीज होते हैं सोशल सिक्योरिटी के, तो उन उन तक जो है ये डायरेक्ट वहाँ तक रीच कर पाते हैं। साथ ही 2.6 लाख रूरल लोकल बडीज़ है और 10 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पे फ्रंट लाइन फंक्शनरीज है, जो कि आपके आशा वर्कर देखने को मिलेंगे, आंगनवाड़ी वर्कर्स देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी अच्छा रोल प्ले करते हैं इस तरीके से वेलफेयर सर्विस को प्रोवाइड करने। वो घर घर जाके इस तरीके का सर्विस प्रोवाइड करते हैं, साथ ही ग्राउंड लेवल पर वो यहाँ इस तरीके का काम करते हैं और ऐसा काम करते हैं कि कोई भी लोग बच ना पाए, ठीक है, यानी कि कोई भी ऐसे लोग ना हो उस गाँव के, उस कस्बे के कि जो कि सरकार उनके लिए अगर कुछ नियम लेकर आ रहे हैं तो वो उनसे वंचित ना रह सके। साथ ही वीमेन के लिए जो रिजर्वेशन है थ्री टीयर राजस्थानी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में, तो ये क्या है ना कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को एक्स्ट्रा एडवांटेज देती है काम करने के लिए। और यहाँ पे कोऑर्डिनेशन होता है लाख ऑफ वीमेंस के साथ, वो भी यहाँ पे कौन, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप के मेंबर्स होते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंगेज थे कि कैसे कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में वो फाइट कर सके। तो ये तो हम लोग सेकंड सेकंड भी हम लोग यहाँ पे देख लिए, वो भी administrative considerations. Coming to the next point that is level of trust. तो ट्रस्ट कितना होता है, अगर हम लोग सिटीजन्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो पंचायत जो है ना वो यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा वो रिप्रेजेंट करते हैं अपने कम्युनिटी को। तो सिटीजन्स की भी अगर हम लोग बात करें तो कंपेरेटिवली उनकी हायर ट्रस्ट होती है उनके लोकल गवर्नमेंट में, यानी कि आप लोग देखो कि जो भी आपके मुखिया, आपके गांव के जो लोग होते हैं, गांव के जो यहाँ पे नेता होते हैं, उस पर ज़्यादा ट्रस्ट किया जाता है, ऐसा लगता है कि वो हमारे वेलफेयर के लिए ही काम करेंगे। तो लेवल ऑफ ट्रस्ट भी उनके साथ बहुत ज़्यादा होता है। साथ ही साथ आप देखोगे कि ये तो तीन पॉइंट थी, ठीक है, कि यहाँ पे जो आपका बताया जा रहा है कि रोल क्या है पंचायत का, वो भी पेंडेमिक में। तो सबसे पहले हम लोग पॉलिटिकल कंसिडरेशंस देखें, फिर एडमिनिस्ट्रेटिव कंसिडरेशंस देखें, फिर यहाँ पे लेवल ऑफ ट्रस्ट देखें। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि ये जो आपका नेशनल पंचायती डे ट्वेंटी ट्वेंटी था, इसी के ओकेजन में थोड़ा देख लेते हैं डिटेल में। प्राइम मिनिस्टर इंटरेक्ट किए वो भी सरपंच से, यानी कि ग्राम पंचायत के जो सरपंच होते हैं उनसे इंटरेक्ट किए थ्रू आउट द कंट्री, पूरे कंट्री में जितने भी पंचायती राज के ग्राम पंचायत के सरपंच थे। और ये कैसे हुआ, तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हुआ। साथ ही साथ इसमें एक आपका यूनिफाइड ई ग्राम स्वराज पोर्टल को भी लॉन्च किया गया और स्वामित्व स्वामित्व स्कीम को भी लॉन्च किया गया। सो ये दोनों क्या है, इसके बारे में भी आपको डिटेल पता होना चाहिए क्योंकि ये अभी ट्वेंटी ट्वेंटी में ही लॉन्च किया गया है। ई ग्राम स्वराज है, इससे क्या होगा कि एग्जीक्यूट हो पाएगा जो ग्राम पंचायत डेवलपमेंट प्लान है, इसको प्रिपेयर किया जाएगा और जितने भी पंचायत को डेवलप करने का जो भी प्लान है वो एग्जीक्यूट हो पाएगा। ये एक ऑनलाइन पोर्टल है जिससे कि रियल टाइम मॉनिटर किया जाएगा, अकाउंटेबिलिटी होगी, यानी कि किस तरीके से काम कर रहे हैं पंचायत, तो वो यहाँ पे सरकार जो है ना इस पोर्टल में, इस वेबसाइट में वो उनको ट्रैक भी कर पाएगी, देख भी पाएगी कि इस तरीके का जो प्रोग्राम लेकर आए हैं उसमें कितने बेटर तरीके से यहाँ पे पंचायत काम कर रहे हैं। साथ ही ये पोर्टल जो है आपका मेजर स्टेप है किसमें, तो डिजिटाइज करने में, यानी कि ग्राम पंचायत लेवल में भी अब डिजिटाइज हो पाएगा क्योंकि ये एक ऑनलाइन पोर्टल आ चुका है। तो यहाँ पे आप लोग देखो कि सरकार वगैरह और पंचायत लेवल पे भी इसको देखा जाएगा कि इस प्रोग्राम के तहत जितने भी लोग को यहाँ पे बेनिफिशरीज है, क्या उस लोग को यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है कि नहीं, कितना यहाँ पे पंचायत लेवल पे जो डेवलपमेंट करना है वो काम हो पा रहा है कि नहीं। सेकंड स्कीम यहाँ पे लाया गया है स्वामित्व स्कीम। ये क्या है कि इंटीग्रेटेड प्रॉपर्टी वैलिडेशन सॉल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड करना है रूरल इंडिया को। साथ ही जो यहाँ पे हमारी लैंड है, यानी कि ग्रामीण एरिया में जो लैंड है उसको भी डिमार्केट करना है। और ये सारा चीज़ें कैसे किया जाएगा, तो लेटेस्ट सर्वेइंग मेथड को यूज़ करके किया जाएगा। और इसमें क्या लेटेस्ट यहाँ पे मेथड क्या है, तो ड्रोन टेक्नोलॉजी है। जैसे आप लोग अभी भी देखे हो कि जो लॉकडाउन हुआ था तो बहुत सारे जो यहाँ पे पुलिस वाले ऑफिसर थे, I S I P S जितने भी ब्यूरोक्रेट्स थे, वो क्या कर रहे थे, ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किए, उसी से वो सर्वेलेंस कर रहे थे। तो ड्रोन टेक्नोलॉजी है जिसको इस्तेमाल किया जाएगा और इसमें कुछ कोलैबोरेटिव एफर्ट्स भी लगाया जाएगा ministry of Panchayati Raj, state Panchayati Raj department और स्टेट रेवेन्यू डिपार्टमेंट और सर्वे ऑफ इंडिया। तो ये दोनों स्कीम याद कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि पंचायत राज जो इंस्टीट्यूशन है वो कैसे फॉर फोर फ्रंट में थे, कैसे सबसे आगे थे इस तरीके से फाइट करने में। तो हेल्थ मिनिस्ट्री की जो यहाँ पे माइक्रो प्लान है, वो micro plan for containing local transmissions of corona virus यानी कि कोविड नाइन्टीन, यहाँ पे आप देखोगे कि पंचायत के सामने ये रखा गया, वो भी फोर फ्रंट में, जिससे कि कम्युनिटी मोबिलाइजेशन को इंक्रीज़ किया गया और जो एक्टिव सर्विलांस है उसको यहाँ पे इंश्योर किया गया। यानी कि हेल्थ मिनिस्टर जो है यहाँ पे पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को ये आगे लेकर आया है और उनका कहना है, उनका मानना है कि अवेयरनेस फैलाने के लिए सबसे आगे जो है और सबसे महत्वपूर्ण रोल जो यहाँ पे अदा करने के लिए आए थे वो यहाँ पे पंचायती राज को दिया गया है। गवर्नमेंट यहाँ पे पंचायत को ये भी अलाउ की है कि वो ईयर मार्क फंड भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, जो कि फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के अंदर जो फंड दिया गया था उसको भी यूज़ कर सकते हैं अगर उनको कोविड नाइन्टीन रिलेटेड कुछ एक्टिविटीज़ करनी है। लेकिन यहाँ पे स्पेशल एग्जेम्पशंस है, यानी कि यहाँ पे काम करने के लिए कुछ यहाँ पे छूट भी दिया गया। कॉन्स्टिट्यूशनली अगर हम लोग देखें सैनिटेशन किसके अंदर आता है, तो ये लोकल गवर्नमेंट के अंदर, इसके फंक्शंस के अंदर आती है। कोविड नाइन्टीन जो है ना ये आपका इसी फंक्शंस के अंदर रखा गया है, तो इसलिए ये सबसे पहला आप लोग देखोगे कि यहाँ पे ये जो है कुछ स्पेशल एग्जेम्पशंस भी रखा गया इस काम के लिए। लेकिन यहाँ पे आप लोग देखो कि सैनिटेशन ये ध्यान रखना है कि लोकल गवर्नमेंट के अंदर है और कोविड नाइन्टीन जो है ये भी इसी के फंक्शंस के अंदर रखा गया है। बहुत सारे स्टेट है जिसमें कि पंचायत जो है ना नोडल एजेंसी बनाई गई है कोऑर्डिनेशन के लिए, यानी कि हेल्थ एक्टिविटीज़ हो, इन्फॉर्मेशन बताना हो, या फिर यहाँ पे सारे वनरेबल कम्युनिटीज़ को डिटरमाइन करना है जिसमें कि उनको फूड जो सप्लाईज है वो उसको एक्सेस कर सके। तो ये सारी चीज़ को कोऑर्डिनेट कौन कर रहे थे, तो पंचायत कर रहे थे। केरल की अगर बात करें, अब डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में भी बात कर लेते हैं। जैसे कि केरल में अगर हम लोग बात करें तो लॉन्ग हिस्ट्री है डिसेंट्रलाइजेशन का। कहने का मतलब है कि सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन ये दो तरीके का प्रोसेस होता है। सेंट्रलाइजेशन कहने का मतलब है कि पूरी तरीके से पावर, फंक्शन, सारी चीज़ जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का के हाथ में होता है और सेंट्रल गवर्नमेंट ही सारी चीज़ें यहाँ पे काम करती है। लेकिन जहाँ पे भी डिसेंट्रलाइजेशन का फंक्शन होता है वहाँ पे क्या होता है कि जो हमारी सरकार है और जो पावर फंक्शन है वो डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट में, यानी कि 28 स्टेट है तो स्टेट गवर्नमेंट आपको देखने को मिलेगा। हर एक स्टेट में आपके ब्लॉक लेवल पे आपके गवर्नमेंट होते हैं और सबसे ग्राउंड लेवल पे जो होते हैं वो पंचायती राज होते हैं, फिर उसके बाद म्यूनिसिपल होते हैं। तो ये सारे जो होते हैं ना, इस तरीके से प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं कि कामों को जो है ना आपका ब्लॉक में बांट बांट के और डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में इसको आपका तक पहुँचाया जाता है, जिसमें कि कोई भी स्कीम्स को यहाँ पे आपका एक सक्सेस मोड में ला सके। तो एक लॉन्ग हिस्ट्री आपको डिसेंट्रलाइजेशन का केरल में देखने को मिलेगा। इसमें आपका प्राइमरी और जो सेकेंडरी हेल्थ केयर है वो बहुत ही अच्छा है और थ्री टीयर इंस्टीट्यूशन के अंदर इसको रखा गया है। जो केरल में पंचायत है वो फॉरफ्रंट है और वो यहाँ पे जो है कोऑर्डिनेट करते हैं गवर्नमेंट को, साथ ही साथ यहाँ पे ट्रेस भी करते हैं, ऑर्गेनाइज भी किए हैं हेल्थ चेकअप कैंप्स को, सैनिटेशन का भी ध्यान रखा गया है, सोशल डिस्टेंसिंग यहाँ पे मैसेज भी प्रोवाइड किया गया है सारे लोगों को। साथ ही आप देखोगे नियरली थर्ड ऑफ जो केरल की प्लान फंड है वो भी यहाँ पे दिया गया था पंचायत को, जिससे कि फ्लेक्सिबल यहाँ पे डेवलपमेंट हो पाए और मेंटेनेंस फंड भी यहाँ पे रह सके। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोग देखो कि कुदुम्बश्री सिस्टम जो है वो यहाँ पे लाया गया था, जिससे कि विमेन को भी यहाँ पे इंकरेज किया जाए कि वो अपना एक सेल्फ हेल्प ग्रुप को वो फॉर्म कर सकते हैं और अपने फेडरेशन को भी फॉर्म कर सकते हैं और एक ऑर्गेनाइज सिविल सोसाइटी जैसा वो काम भी कर सकते हैं, जिससे कि वो पंचायत को और ज़्यादा हेल्प कर सके। तो ये भी आपको याद रखना है कि कुदुम्बश्री जो सिस्टम है ये केरल की है। उड़ीसा की अगर यहीं पे हम लोग बात कर ले तो उड़ीसा में भी आप लोग देख सकते हो कि सरपंच है, जिसमें कि ये पावर है कि वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को जो है ये बोल सकते हैं power of a district collector कि वो विलेज लेवल पे क्वारंटाइन को इम्पोज करें। क्वारंटाइन कहने का मतलब है कि जैसे आप लोग देखो कि अगर सस्पेक्ट है कि कोई भी इंसान जो कि किसी भी यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के पेशेंट के कांटेक्ट में आए हैं या फिर उनकी कोई ट्रैवल हिस्ट्री रही है, तो उनको क्या कहा जाता था कि उनको क्वारंटाइन करना है, यानी कि उनको एकदम से अलग रखना है। और ये चीज़ें होती है फोर्टीन डेज़ की, जिसमें कि आपको किसी के भी कांटेक्ट में नहीं आना है, ना ही किसी से बातें करनी है, कुछ भी नहीं, दूर दूर रहना है। ओके, तो क्वारंटाइन जो यहाँ पे इम्पोज करना था विलेज लेवल पे, ये डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का ये पावर था।
साथ ही डिसेंट्रलाइजेशन वे है किसी भी तरीके के यहाँ पे पेंडेमिक को टैकल करने का। उड़ीसा गवर्नमेंट की बात करें तो वो भी यहाँ पे इंश्योर किए थे सारे ग्राम पंचायत को कि वो रजिस्ट्री फैसिलिटी भी लेकर आए, मैकेनिज्म भी लेकर आए, वो भी किस लिए, तो कम्युनिटी बेस्ड मॉनिटरिंग के लिए। वहीं अगर हम लोग आंध्र प्रदेश की बात करें तो यहाँ पे विलेज वॉलंटियर है और कितने हैं तो ढाई लाख के करीब है, जिन्होंने यहाँ पे सर्वे किया 14 million of the 14 million household को इंडिया जो कि स्टेट में, अपने स्टेट में। तो सर्वे भी किया गया 14 मिलियन लोगों का। साथ ही एक सर्वे भी कंडक्ट किया गया जिसमें कि लोगों को ट्रेस किया गया है जिनकी यहाँ पे ट्रैवल हिस्ट्री रही है या फिर यहाँ पे कोई भी इंसान जो ट्रैवल हिस्ट्री कहाँ की तो फॉरेन कंट्रीज़ गए थे, तो उनको यहाँ पे जो है आपका सर्वे किया गया है जिससे कि ये इस, इस डिजीज़ का जो है स्प्रेड होने से यहाँ पे रोका जा सके स्टेट आंध्र प्रदेश के स्टेट में। तो ये भी ध्यान रखना है, मतलब कि आप लोग सोच सकते हो कि कितने बड़े पैमाने पे यहाँ पे आपका सर्वे किया गया, ये एक बड़ी बात है। तो यहाँ पे आप देखो कि केरल, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश की जो है यहाँ पे आपकी बातें की गई है, चर्चा की गई है। इट मीन्स कि उनके यहाँ काम बहुत अच्छा हुआ है। अब यहाँ पे देखिए जो विलेज वॉलेंट्री सिस्टम थी आंध्र प्रदेश की, तो इस सिस्टम के अंदर है क्या, इसमें आपके ग्राम वॉलेंटियर्स के या फिर वार्ड वॉलेंटियर के, विलेज सेक्रेटेरिएट के या फिर वार्ड सेक्रेटेरिएट के जो यहाँ पे न्यू डिपार्टमेंट है उसको बनाया गया और हर एक विलेज जो सेक्रेटेरिएट है उनको भी यहाँ पे सेटअप किया गया जिसमें कि पॉपुलेशन आपकी 2000 होती थी और यहाँ पे आपका जो है ना एक डोजन विलेज ऑफिशियल्स यहाँ पे आपका कंप्राइजेस था। हर एक वॉलेंटियर को यहाँ पे पाँच हज़ार पर मंथ यहाँ पे पे किया जाता था और जो भी पर्सनस जिनको यहाँ पे इंश्योर किया जाता था कि अगर वो लोगों के तक यहाँ पे बेनिफिट के लिए रिच करेंगे तो वो भी five fifty household in the village में, तो ये भी उनको यहाँ पे इंश्योर किया जाता था कि हर एक पर्सन जो है ना फिफ्टी विलेज तक, तो फिफ्टी हाउस होल्ड एक, एक गाँव के पचास घर तक उनको जाना ही है और उनको यहाँ पे पेमेंट किया जाता था पाँच हज़ार पर मंथ। यानी कि आप लोग समझ सकते हो कि इस तरीके का काम किया गया। आंध्र प्रदेश में जो है जैसे ही ये कोविड नाइन्टीन के लिए जो लॉकडाउन तो पूरे कंट्री में पहले ही हो गया था, तो आंध्र प्रदेश में क्या किया गया कि एक वॉलेंट्री सिस्टम यहाँ पे लाया गया, विलेज वॉलंटियर। वॉलंटियर आप लोग को पता है कि कुछ लोग होते हैं जैसे कि आप लोग भी वॉलंटियर बन सकते हो, उसमें क्या है कि आप लोग को चेकआउट करना होता है, वो कोई भी तरीके की प्रॉब्लम होती है तो उसके सॉल्यूशंस में जो भी जो स्टेप होता है वो आपको फॉलो करना होता है। तो मान लीजिए कि यहाँ पे जितने भी वॉलंटियर्स थे उसमें क्या हुआ कि हर एक वॉलंटियर्स को जो है ना यहाँ पे विलेज सेक्रेटेरिएट एक सेटअप किया गया जिसमें कि आपका उसमें पॉपुलेशन कितना होना चाहिए तो टू थाउजेंड के लोगों की पॉपुलेशन होनी चाहिए। तो हर एक वॉलंटियर को काम था कि वो यहाँ पे एक दिन में पचास घर को वो यहाँ पे सर्वे करते थे, पचास घर को वो देखते थे, जिनके लिए उनको अच्छा खासा एक पेमेंट किया जाता था, यानी कि पर मंथ उनको फाइव फाइव थाउजेंड का यहाँ पे दिया जा रहा था। तो ये अच्छा खासा काम है क्योंकि हर एक स्टेट में क्या प्रॉब्लम थी कि चेकअप अच्छे से नहीं हो पा रहा है, सर्वे अच्छे से नहीं हो पा रहा है, लोगों की यहाँ पे जो है हिस्ट्री वो डिटेल नहीं निकाल पा रहे कि कौन लोग जो है कब कहाँ कहाँ किस जगह से फॉरेन ट्रैवल करके आए हैं। तो ये सारी सर्वेलेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पे देखते हैं कि इस तरीके का सिस्टम बनाना कितना ज़्यादा रैशनल है। ये जो सिस्टम है ये आपका बनाया गया था जिससे कि बेटर डिलीवरी हो सके, यानी कि बहुत तरीके की जो बेनिफिट है ना वो पब्लिक लोग को यहाँ पे मिल सके वेलफेयर स्कीम के तहत। और ये सारे जो वॉलंटियर्स हैं ये कोऑर्डिनेट करें, गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम के साथ इंप्लीमेंट करें, वो भी मोर देन कितना तो इलेवन थाउजेंड विलेजेस में। ये जो सिस्टम है ये इनडायरेक्टली आपका एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट कर रहा था रूरल हिंटरलैंड में, जहां आप लोग देखते हो कि लॉकडाउन से सारे लोग जो है यहाँ पे बेरोजगार हो गए थे, बहुत सारे ऐसे लोग थे जो जिनको कि जो रोजी रोटी पे डिपेंड होते थे, तो उनका तो रोजी रोटी छिन गया था। तो ऐसा क्या है ना कि वॉलंटियर्स बनाने में क्या हो गया कि उन लोगों को फिर से काम मिल गया, हर एक महीने का पाँच हज़ार मिल रहा है, तो उन लोग जो है ना अपना काम निकाल पा रहे थे। तो इससे क्या हुआ कि एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट हो पाया, साथ ही यहाँ पे एसेसिबिलिटी हो पाया, लोगों तक जो है ये हेल्थ केयर पहुँच पाया, लोग यहाँ तक पहुँच पाए, अच्छा खासा चेकअप करा पाए अपना, अकाउंटेबिलिटी भी चेन बनते रहा, यानी कि जो लोग यहाँ पे वॉलंटियर्स बने थे वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल थे कि उनको यहाँ पे सारा चीज़ देखना है कि कौन लोग किस तरीके से कहाँ से आए हैं, क्या क्या उनका डिटेल रहा है, ये सारी चीज़ों को ये अकाउंटेबल भी किया गया। इससे क्या हुआ ना कि डिसेंट्रलाइजेशन का जो फंडा है वो यहाँ पे आपका बढ़ बड़ा यानी कि इंक्रीज़ हुआ और इम्प्लीमेंटेशन हुई स्कीम्स की, साथ ही साथ कैपेसिटी बिल्डिंग भी यहाँ पे देखने को मिला, यानी कि लोकल लेवल पे भी काम जो है ना इतने तगड़े टाइप में किया जा सकता है, ये भी देखने को मिला है। ओके, अब वे फॉरवर्ड बताया जा रहा है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को कैसे और ज़्यादा मजबूत करें, क्योंकि इस समय आप लोग देखोगे कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे ही जो है ऐसा पता चला कि लोकल गवर्नमेंट भी इतना ज़्यादा स्ट्रेंथन हो सकती है, इतना ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग हो सकती है, लेकिन और हम लोग को क्या करना चाहिए जिससे कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को और ज़्यादा मजबूत किया जाए। तो बहुत सारे फंक्शंस हैं जिसको कि ट्रांसफ़र करना चाहिए हम लोग को यहाँ पे पंचायत में, जो कि यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे संविधान में मैंडेट किया गया है। और अभी तक जो है आप लोग देखोगे कि फुल्ली ट्रांसफ़र करना चाहिए जो राइट फंड्स है और फंक्शनरीज हैं उनको यहाँ पे, ताकि कि इन्फेक्ट इफेक्टिव यहाँ पे फंक्शन कर सके इलेक्टेड गवर्नमेंट जैसा। और ये टाइम है कि उनको गवर्नमेंट देना चाहिए वो भी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट कि वो यहाँ पे बेटर जो हैंडल कर सके, इस तरीके से क्राइसिस में वो यहाँ पे बेटर हैंडल कर सके, तो उनको यहाँ पे जो है एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स देना चाहिए। स्टार्टिंग पॉइंट अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे जो इलेवेंथ स्केड्यूल में रखा गया है आर्टिकल 243 जी में, तो इसमें 23 एंट्री जो है वो यहाँ पे कहती है हेल्थ सैनिटेशन है, जैसे कि हॉस्पिटल, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स है, डिस्पेंसरीज है, ये सब आती है इलेवेंथ स्केड्यूल के अंदर। साथ ही साथ फुल रिजम्पशंस भी आपको देखने को मिलेगा नॉर्मल इकोनॉमिक एक्टिविटी का, यानी कि अभी क्या थी कि इकोनॉमिक एक्टिविटी बिल्कुल ठप हो चुकी थी लास्ट आपके लॉकडाउन तक, लेकिन अब क्या है कि रिवाइव हो रही है, सारी चीज़ें ओपन हो चुकी है, सब कोई अपने अपने काम पे वापस जा चुके हैं, तो ये इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो नॉर्मल हो। और इससे क्या होगा ना कि एक फ्री और हेवनली सब्सिडाइज जो फूड है वो मिलियंस ऑफ विलेजर्स को यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और साथ ही साथ जो माइग्रेंट लेबर है जो कि जहाँ काम करते थे वो काम को छोड़, वो जगह को छोड़कर जो वो अपने वो अपने घर लौटे, तो उनको भी यहाँ पे जो है सस्ते रेट पे उनको खा, खाना यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। अगर हम लोग इलेवेंथ स्केड्यूल की अगर एंट्री 28 देखें तो इसमें कहा गया है जो पीडीएस होता है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, ये आपका एक सब्जेक्ट है डिवोल्यूशन के लिए। यानी कि यहाँ पे पीडीएस आप लोग देखते हो कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, एक तरीके का सिस्टम है जिसमें कि जो बिलो पॉवर्टी लेवल के जो लोग होते हैं ना उनको यहाँ पे बहुत ही सस्ते दाम में फूड ग्रेन्स अवेलेबल किया जाता है, यानी कि वन रुपीज़ पर के जी, टू रुपीज़ पर के जी, पल्सेज आपको फाइव रुपीज़ पर के जी, इतने ज़्यादा सब्सिडाइज रेट में जो है उनको यहाँ पे फूड ग्रेन्स प्रोवाइड किया जाता है। साथ ही साथ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है वो ये है कि माइग्रेंट लेबर जो है ना उनको यहाँ पे उनके लिए प्लानिंग करना है, जैसे कि माइग्रेंट लेबर अगर, लेबर अगर आ रहे हैं तो उनका प्रॉपर टेस्टिंग होना चाहिए, टेस्ट करके जो है उनको यहाँ पे क्वारंटीन सेंटर में भेजना चाहिए। अगर कोई भी यहाँ पे आपके अगर ऐसा लगता है कि उनको सस्पेक्टेड है तो उनको आइसोलेट करना चाहिए। देखिए what is the difference between quarantine and isolation? ऐसे आप देखोगे तो दोनों का मीनिंग तो सेम है, लेकिन वर्ड अलग अलग है, तो कहीं ना कहीं तो डिफरेंस होगा ना। देखिए क्वारंटीन मतलब क्या होता है ना कि जैसे फोर्टीन डेज मान लीजिए कि आप ट्रैवल करके आ रहे हो, माइग्रेंट लेबर ट्रैवल करके आ रहे हैं, तो वो पहुँचे अपने सिटी, मान लीजिए कि यूपी में पहुँचे, ठीक है, यूपी में प्रयागराज में पहुँचे, तो वहाँ क्या है कि वहाँ जब पहुँचेंगे वो तो उनका जब चेकअप किया जाएगा तो वो नॉर्मल टेम्परेचर होगा, उनका ये नहीं बताया जाएगा कि वो सस्पेक्टेड है। तो उनको क्या बोला जाएगा कि आप होम क्वारंटाइन हो जाइए, यानी कि जहाँ पे भी आप रहते हो वहाँ पे आप थोड़े से अलग हो जाओ, यानी कि अलग रूम रखो, अलग बाथरूम रखो, खाना पीना सब कुछ अलग रखो, सबके साथ नहीं बैठना। तो ये आपका प्रोसेस चलेगा फोर्टीन डेज़ तक। लेकिन अगर मान लीजिए प्रयागराज में जितने भी माइग्रेंट लेबर आए हैं उसमें से दो को यहाँ पे सस्पेक्ट किया गया है कि उनको कोरोना वायरस की सस्पेक्शन है, तो क्या किया जाएगा, उनको हॉस्पिटल भेजा जाएगा और हॉस्पिटल में आइसोलेशन होता है, ठीक है, आइसोलेशन वार्ड आप लोग को देखने को मिलेगा, तो ये हॉस्पिटल में होता है। So isolation is for the hospital and quarantine is for the home, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखना है, एक दूसरे से आप लोग जो है वन हैंड डिस्टेंस में आप लोग रखिए। साथ ही इंश्योर करना है कि बिना किसी एक्सेप्शंस के जो है उनको यहाँ पे खाना खिलाना है, घर में रखना है और मॉनेटरी ग्रांट भी उनको प्रोवाइड करना है। यानी कि एक्सेप्शंस का क्राइटेरिया हटाइए, सारे माइग्रेंट लेबर जो है आज की डेट में एक है, वो कहीं से भी आ रहे हैं, अगर अपने घर में वापस लौट रहे हैं तो उनको खाना खिलाना है, उनको रहने के लिए घर देना है, साथ ही साथ उनको कुछ मॉनिटरिंग ग्रांट भी उनको प्रोवाइड करना है, ओके। साथ ही साथ यहाँ पे लास्ट माइल डिलीवरी करना चाहिए, यानी कि ऐसा डिलीवरी कीजिए खाने वाने का कि कोई भी लोग यहाँ पे छूट ना पाए। और ये सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हो कि ग्राम सभा और जो वार्ड सभा है ये आपका मैंडेट किया गया है आर्टिकल 243 ए और आर्टिकल 243 एस में। तो इतना आर्टिकल आपको डीपली याद करना नहीं है, लेकिन लमसम याद रखिएगा कि 243 जो है ना इसमें आपका जितना भी आर्टिकल है वो आपका किसके अंदर आता है, तो पंचायती लेवल के अंदर आती है। लेकिन हाँ, इलेवंथ शेड्यूल आपको याद रखना है, सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट याद रखना है। ये सारी चीज़ें बेसिक फैक्ट्स एंड डेटाज है जिसको कि आप लोग कभी नहीं भूलोगे, ऐसा याद कर लो। साथ ही प्लानिंग होना चाहिए कि किस तरीके से हम लोग यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के सिचुएशंस में खड़े रहे। फुल डिप्लॉयमेंट होना चाहिए मैकेनिज्म का, वो भी डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग में। और साथ ही साथ इसमें थ्री टीयर ऑफ पंचायत हो, म्यूनिसिपैलिटीज़ हो, वो एक साथ आए, वो भी डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी में। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई थी। आई थिंक ये आर्टिकल बहुत अच्छी है, आपको पंचायती लेवल के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ पता चला होगा। घर बैठे तो इतना नहीं पता चल पाता है कि ग्राउंड लेवल पर किस तरीके से काम हो रहा है, लेकिन अभी आप लोग ये अंदाज़ा लगा लिए होंगे कि कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस में हमारी पंचायती लेवल में और पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में किस तरीके से काम हुआ और वो लोग कितना अच्छा जो है रोल यहाँ पे प्ले किए। साथ ही साथ वहाँ की जो विमेन थी वो भी कितना अच्छा खासा रोल यहाँ पे प्ले किए। तो काफ़ी अच्छा लगता है कि इस तरीके की चीज़ जो है ना यहाँ पे देखने को मिलता है। अब आते हैं सेकंड, देखते हैं कि इस तरीके के क्राइसिस में जो सिविल सोसाइटी का रोल है वो कैसा था, इसके बारे में आपको डिटेल पता चलेगा। इससे भी आप लोग बहुत सारी चीज़ों को जान पाओगे।
तो न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो भी यहाँ पे फॉर फ्रंट थी, लोगों को असिस्ट कर रही थी, वो भी यहाँ पे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में। तो और देखते हैं इसमें और क्या-क्या बातें की जा रही है। सबसे पहला है कि वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक जो यहाँ पे डिफाइन करती है उनके अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें कि सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन किसको कहते हैं, तो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन जो है एक वाइड एरे है फॉर्मल और इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन का। So what is the difference between formal and informal? Formal कहने का मतलब है कि ऐसा जॉब जहाँ पे आपकी टाइम फिक्स हो, जहाँ पे आपकी वेजेस फिक्स हो, हॉलीडे फिक्स हो, साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो है पेंशन का भी प्रावधान हो। लेकिन यही सारी चीज़ें अगर जिस सेक्टर में नहीं मिलती है उसको हम लोग इनफॉर्मल सेक्टर्स कहते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देखो कि फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन और जितने भी इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है इसकी एक वाइड एरे आपको देखने को मिलेगा, रेंज देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे कम्युनिटी ग्रुप्स भी है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन भी है, लेबर यहाँ पे यूनियंस है, इंडिजिनस ग्रुप है, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, फेथ बेस्ड यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन है, प्रोफेशनल एसोसिएशन है और फाउंडेशन है। ठीक है, तो मैं अभी जो फॉर्मल और इनफॉर्मल सेक्टर्स का बात बताई वो सेक्टर्स है जिसमें कि लोग काम करते हैं, बट यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का बात किया जा रहा है। ठीक है, तो सेंट्रल सोसाइटी यहाँ पे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन में आप लोग देख सकते हो कि ये सारे ऑर्गेनाइजेशंस को जो है एक साथ इकट्ठे यहाँ पे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है। और इनको सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनका जो काम होता है और इनका जो भी फंक्शंस वगैरह होता है, ड्यूटीज़ होता है, वो सारी चीज़ें जो है ना हमारे लोगों की यानी कि सोसाइटी में रहने वाले जितने भी लोग हैं उनके वेलफेयर के लिए किया जाता है। ये आप लोग देखोगे कि यहाँ पे कोविड नाइन्टीन जो ग्लोबल पैंडेमिक है, गवर्नमेंट यहाँ पे बहुत सारी एम्पावर्ड ग्रुप यहाँ पे कमेटी भी बनाई गई थी। एम्पावर्ड ग्रुप है वो भी यहाँ पे सिक्स बनाई गई थी, जिसको कि यहाँ पे सीईओ, नीति आयोग के जो सीईओ है उनके द्वारा चेयर किया गया है। ईजी आप देखोगे एम्पावर्ड ग्रुप सिक्स जो है वो यहाँ पे सक्सीड किए थे, जिसमें कि आपका नेटवर्क 92,000 सीएसओ और यहाँ पे एनजीओज के साथ है। यानी कि ऐसा ग्रुप बनाया गया जिसमें कि यहाँ पे जो लोग नेटवर्क यहाँ पे अपना फैला रहे थे तो वो यहाँ पे मैक्सिमम जो है सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन और जो एनजीओज वगैरह होता है उसके साथ यहाँ पे कनेक्ट किए थे। इससे ये यहाँ पे कनेक्ट होने से ये फ़ायदा हुआ कि किस तरीके से इस मुश्किल दौर में जो है लोगों को यहाँ पे रिसोर्सेज पहुंचाया जाए और साथ ही साथ की सेक्टर्स भी जैसे कि न्यूट्रिशंस दिया जाए, हेल्थ का ध्यान रखना है, साफ़ सफाई का भी ध्यान रखना है, उनको एजुकेट भी करनी है और एक्सटेंसिव रीच होना चाहिए हमारे कम्युनिटी के पास। तो ये सारी चीज़ों को यहाँ पर रिच करने के लिए एम्पावर्ड कमेटी को बनाया गया था। अब यहाँ पे देखते हैं कि क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन। तो अगर हम लोग देखें कि कुछ सबमिट यहाँ पे किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो भी सुप्रीम कोर्ट के, तो वो भी सेवन्थ ऑफ अप्रैल को। तो उसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें तो ये बताया जा रहा है कि टोटल 84 लाख पीपल्स जो है वो यहाँ पे उनको प्रोवाइड किया गया है मील, और वो भी लॉकडाउन के टाइम में, जो कि यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च को स्टार्ट हुई थी। इसमें से 54 लाख जो पीपल है उनको स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा खिलाया गया था और रिमेनिंग जो 30 लाख पीपल है उनको एन जी ओज़ के द्वारा यहाँ पे खिलाया गया था।
स्टेट वाइज अगर डेटा आप देखोगे जो कि सेंटर के द्वारा यहाँ पे प्रेजेंट किया गया है, तो वो यहाँ पे बताते हैं कि थर्टीन स्टेट और जो यूनियन टेरिटरीज़ हैं, एनजीओ यहाँ पे आउट परफॉर्म करी है स्टेट गवर्नमेंट के साथ और ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है in the form of free meal. Humanitarian relief कहने का मतलब है कि ह्यूमन बीइंग के लिए आपको, आपके लिए जो day to day basic needs होती है उसको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। अगर किसी भी तरीके का प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ पे आप लोग देखोगे कि ये पैंडेमिक क्राइसिस थी, इसमें क्या हुआ कि लोगों की नौकरी ख़त्म हो गई, इसमें क्या हुआ लोगों को खाने का वक्त, दो वक्त का खाना नहीं नसीब हो पा रहा था, लोग जो है फूड ग्रेन्स खरीद के नहीं ला पा रहे थे, तो ये सारी प्रॉब्लम थी और इसमें जो है फ्री ऑफ कॉस्ट उनको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया। मोस्ट ऑफ द जो ये मील्स थी ना, ये आपका स्टैंडर्ड माइग्रेंट लेबर्स को भी प्रोवाइड किया गया जो कि दूसरे सिटी से आकर काम कर रहे थे, और उन गरीब को भी यहाँ पे प्रोवाइड किया गया जिनकी की लॉस हो गई इनकम, वो भी यहाँ पे आपका लॉकडाउन के कारण। साथ ही साथ ओवरऑल अगर हम लोग देखें तो there are nine state and UTs है जहाँ पे एनजीओ जो है 75% से भी ज़्यादा लोगों को यहाँ पे खिला रही थी। अगर इसी के अलावा देखें, यानी कि जो यहाँ पे मिल्स वगैरह प्रोवाइड किया गया जितने भी नीडी लोग थे, तो एनजीओ जो है ना हमारे पूरे कंट्री में वो एक रिलीफ भी ओपन किए थे, यानी कि शेल्टर होम भी ओपन किया गया था इनके द्वारा, यानी कि जो भी रिफ्यूजी है उनको यहाँ पे घर भी दिया जाए। तो ये जो एनालिसिस है सेंट्रल गवर्नमेंट का, ये रिप्लाई करती है ये देखते हुए कि टेन लाख जो पीपल है इंडिया में वो रिफ्यूजी है और वो शेल्टर होम भी लिए थे जो कि यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा और एनजीओ के द्वारा प्रोवाइड किया गया था। इसमें से टेन लाख जो है ना और थर्टी नाइन परसेंट जो है वो यहाँ पे कैंप वगैरह जो कि एनजीओ के द्वारा सेटअप किया गया था उनमें ये स्टे कर रहे थे। महाराष्ट्र में अगर आप देखोगे तो एटी थ्री परसेंट जो लोग हैं वो कैंप में रहते हैं और जो कि एनजीओ के द्वारा यहाँ पे सेटअप किया गया था। वहीं मेघालय में देखें तो यही फिगर आपका बढ़ के जो है नाइन्टी फाइव परसेंट तक हो चला था। अगर हम लोग दूसरे डेवलपमेंट की तरफ देखें जो कि क्रिटिकल इंपॉर्टेंस यहाँ पे बताया जा रहा है ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन और वर्कर्स का, तो गवर्नमेंट भी यहाँ पे डायरेक्ट करी है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया को कि वो यहाँ पे वीट और राइस को प्रोवाइड करे, यानी कि यहाँ पे जो ओपन मार्केट सेल रेट्स है ना उसी के तहत जो है यहाँ पे वीट्स और राइस को भी प्रोवाइड करना चाहिए without growing through e auction process. यानी कि आप लोग देखते हो कि पहले ई ऑक्शन प्रोसेस होता है, ऑनलाइन ऑक्शन होता है, नीलामी होता है यहाँ पे जितने भी क्रॉप्स वगैरह, तो ये सारी चीज़ों को नहीं करते हुए जो है लोगों को यहाँ पे वीट और राइस प्रोवाइड करना चाहिए और ये सारी यहाँ पे डायरेक्शन है। तो आप लोग देख सकते हो कि कितने मास नंबर पे यहाँ पे जो है कंट्रीब्यूशन दिया गया है। यानी आप लोग यहाँ पे जो देख रहे थे हम लोग टेलीविज़न पे कि लोगों को खाना प्रोवाइड किया जा रहा है, लोगों को जो है यहाँ पे रहने का प्रावधान किया जा रहा है, लोगों की जो है यहाँ पे देख रेख की जा रही है, तो ये सारे लोग कौन थे, है कि नहीं? अब आप लोग को यहाँ पे डिटेल में पता चल रहा है कि ये सारे लोग जो है ना सिविल सोसाइटी के थे लोग, यहाँ पे यहाँ पे एनजीओज वगैरह थे जो कि इतना ज़्यादा मास नंबर पे अरेंजमेंट कर पाए। अब यहाँ पे सीएसओ का रोल देखते हैं कि क्राइसिस टाइम में ये किस तरीके से काम किए। सबसे पहला मोबिलाइज और चैनल रिसोर्सेज के बारे में देखें तो सिविल सोसाइटी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप्स रखते हैं कम्युनिटी के साथ और यहाँ पे वॉलंटियर्स के साथ, साथ ही साथ रिसोर्सेज है जहाँ पे एक चैनल यहाँ पे वो क्रिएट कर पाते हैं जिससे कि प्राइवेट रिसोर्सेज तक वो यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर्स तक वो पहुँच पाते हैं। सीएसओ हो या फिर एनजीओ हो, उनको यहाँ पे एम्पावर्ड ग्रुप के द्वारा मोबिलाइज किया गया था, वो उनको असिस्ट कर रहे थे, सपोर्ट कर रहे थे लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का और जितनी भी एसेंशियल सर्विस है पर्टिकुलरली वो माइग्रेंट लेबर को और वो लोगों को जिनका यहाँ पे घर बेघर हो चुके थे उन लोगों को यहाँ पे अर्बन एरिया में प्रोवाइड किया जा रहा था।
सेकेंड है कि यहाँ पे इमीडिएट रिलीफ प्रोवाइड किया, जस्ट लाइक कोई और भी जैसे डिजास्टर आती है, चाहे फ्लड आ जाए चाहे साइक्लोन आ जाए, तो किस तरीके से लोगों को जो है डिस्प्लेस किया जाता है, लोगों को एक सेफ जगह ले जाया जाता है, उनको खाने की सामग्री दी जाती है। तो उसी तरीके से ये भी एक क्राइसिस था जिसमें सिविल सोसाइटी जो है ना सबसे पहले रिस्पॉन्ड किए और सबसे पहला जो है वो यहाँ पे फूड प्रोवाइड किया गया, उनको वाटर और सैनिटेशन साफ सफाई का भी ख्याल रखा गया उनके कैंप्स में। साथ ही यहाँ पे प्रोटेक्टिव गियर भी डिस्ट्रीब्यूट किया गया, पर्टिकुलरली यहाँ पे आप देखोगे कि फार फ्लंग एरिया में, जो कि बहुत ही दूर दूर तक एरिया होते हैं, उस तरीके के एरिया में यहाँ पे प्रोवाइड किया गया। गवर्नमेंट की रिपोर्ट यहाँ पे बताती है कि एनजीओ जो मोबिलाइज्ड हुए थे एम्पावर्ड ग्रुप सिक्स से, वो भी काफ़ी सक्सेसफुल थे। सक्सेसफुल किस किस टर्म में थे? तो सबसे पहला कि वो शेल्टर यहाँ पे प्रोवाइड कर पाए, जितने भी लोग बेघर हो गए, डेली वेजेस वर्कर को या फिर अर्बन पुअर फैमिलीज़ को, तो उनको रहने का घर यहाँ पे प्रोवाइड किया गया। क्योंकि क्योंकि हम लोग देख रहे थे कि क्या हो रहा था कि सरकार तो कह दी थी कि कोई भी यहाँ पे रेंट नहीं लेंगे जितने भी रेंटर वगैरह हैं, लेकिन लैंडलॉर्ड तो बिना रेंट के तो रहेंगे नहीं, रेंट लेते ही है वो लोग बहुत सारी जगह पे। बहुत ऐसे कम लोग हैं जो कि इतना ज़्यादा दया दिखाते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द जितना भी मैं अभी तक अपने सराउंडिंग्स में देखी हूँ, कोई भी लोग इतना ज़्यादा छूट नहीं दिए, सबको ही अपने लोगों से जो है ना इस तरीके का रेंट लिए ही इस लॉकडाउन के टाइम पर भी। तो ये चीज़ देखने को मिला। तो काफ़ी लोग क्या किए कि अपने उस रेंट वाले घर को छोड़ दिए, क्योंकि वो कमा नहीं रहे हैं, खा नहीं पा रहे, तो वो रेंट कहाँ से देंगे। तो उनको जो यहाँ पे शेल्टर प्रोवाइड किया गया था वो एनजीओ के द्वारा प्रोवाइड किया गया था। साथ ही यहाँ पे बहुत सारा सपोर्ट भी प्रोवाइड किया गया, यानी कि पीपीई किट भी आप लोग देखो, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट होता है जो कि आप लोग देखते हो कि पूरा कवरिंग होता है, आपके पूरे फेस को भी कवर किया जाता है फेस शील्ड से, मास्क होती है, आपका जो है ग्लव्स होता है, पूरे बॉडी कवर भी होते हैं, शूज़ कवर भी होते हैं। तो ये सारी पीपीई किट भी प्रोवाइड किया गया कम्युनिटी वर्कर्स को और वॉलंटियर को, जिससे कि वो अपना भी सेफ्टी साइड रख सके। साथ ही गवर्नमेंट को भी सपोर्ट किया गया हेल्थ कैंप्स को सेटअप करने में और हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई किया गया, यानी कि जितने भी हॉटस्पॉट थे जहाँ पे लोग सबसे ज़्यादा परेशान थे, जैसे कि आप लोग देखते हो कि मुंबई की धारावी जो स्लम थी, दिल्ली की कुछ एरिया थी जहाँ पे बहुत सारे लोग जो है बेघर हो गए थे, एक जगह इकट्ठे हो गए थे माइग्रेंट लेबर, और जहाँ पे भी ऐसा हॉटस्पॉट देखा गया उनको आइडेंटिफाई किया गया, वहाँ पे वॉलंटियर्स को भेजा गया और सबसे पहले जो है कोई भी सर्विस जो है उन लोगों को, यानी कि जो बूढ़े लोग हैं, जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ है, बच्चे हैं, ट्रांसजेंडर पर्सन है या फिर कोई वल्नरेबल ग्रुप के लोगों लोग हैं, उनको यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड किया गया। साथ ही यहाँ पे क्या है कि जो मास एक्सोडस था माइग्रेंट लेबर का, उसको भी हैंडल किया गया। जैसे कि आप लोग देखते हो कि कहीं भी एक हल्का सा चूक होता था, एक हल्की सी खबर आती थी कि बस जा रही है, ट्रेन जा रही है, तो लाखों के दर्जनों में आप लोग देखोगे कि सारे माइग्रेंट लेबर एक जगह इकट्ठे हो जाते थे। तो ये भी कई बार हम लोग केस देखे, तो उस तरीके के माइग्रेंट लेबर को जो यहाँ पर आपका हैंडल किया गया ये एन जी ओस वगैरह के द्वारा ही किया गया। साथ ही यहाँ पर आप लोग देखो कि एक क्लोज कॉन्टैक्ट रहा है, वो काम भी किए है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर और जो स्टेट गवर्नमेंट है उनके साथ मिलकर, जिससे कि जो केयर है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाए, लोगों को क्वारंटीन करना है तो वो उनको रख सके, ट्रीटमेंट देना है वो सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड किया जाए।
साथ ही साथ अवेयरनेस कैंपेन भी फैलाया गया, क्योंकि जितने भी यहाँ पे माइग्रेंट लेबर है वो मेनली इतना ज़्यादा एजुकेटेड नहीं होते हैं। साथ ही जो गाँव के लोग होते हैं उनको इतना ज़्यादा एजुकेशन नहीं होता है, वो नहीं समझ पाते कि ये बीमारियाँ किस तरीके की हमारी ज़िंदगी को कैसे यहाँ पे ख़त्म कर सकती है, ये वायरस क्या होता है, कोरोना क्या है, क्वारंटीन क्या है, अगेन उन लोगों को कुछ पता नहीं होता। तो सबसे मास लेवल पर काम यही किया गया है कि यहाँ पे अवेयरनेस फैलाने की काम की गई है। साथ ही जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो तो आप लोग देखते हो कि बहुत ही तेज़ी से फैल जाता है, यानी कि जो गलत खबर होती है, जो आपको डाइवर्ट करने वाली खबर होती है, वो तो बहुत जल्दी फैल जाती है, लेकिन सही यहाँ पे ज़रूरी क्या काम है कि लोगों को सही खबर देना, उनको अवेयर कराना कि ये है क्या। अवेयर सिर्फ लोगों को ही नहीं, कम्युनिटी, पंचायत, पब्लिक रिप्रेजेंटेशन, सबको यहाँ पे जो है एक अच्छा खासा रोल दिया गया था कि उनको यहाँ पे अवेयरनेस होनी चाहिए। और एक गवर्नमेंट की रिपोर्ट के द्वारा अगर देखें तो जितने भी N G O, C S O है जो एम्पावर्ड ग्रुप की सिक्स की थी, वो सक्सेसफुल इस तरीके से काम कर पाए, लोगों को ये अवेयरनेस फैला पाए। साथ ही साथ उनको किस तरीके से प्रिवेंटिव मेजर्स लेना है, सैनिटाइजेशन, सैनिटाइज़र यूज़ करना है, मास्क यूज़ करना है, साथ ही साथ हाइजीन और सोशल डिस्टेंसिंग का कैसे ख्याल रखना है, खुद को कैसे आइसोलेट करना है और इस स्टिग्मा से कैसे यहाँ पे बचना है। साथ ही कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी भी डेवलप किया गया था डिफरेंट वर्नाक्यूलर, वर्नाक्यूलर में, जिसमें कि आप लोग देखोगे कि कुछ एक्टिव पार्टनर्स भी थे जो कि यहाँ पे अवेयरनेस क्रिएट कर रहे थे सोसाइटी वगैरह में। साथ ही गवर्नमेंट की अकाउंटेबल भी होल्ड करने की कोशिश की गई, यानी कि जैसे आप लोग देख सकते हो कि सिग्निफिकेंट करप्शन रिस्क जो है इस तरीके के क्राइसिस के टाइम में देखने को मिलता है। सिविल सोसाइटी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं कि किस तरीके से वो फंड को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें, क्योंकि ये जो फंड यहाँ पे आपका लिवरेज किया जाता है, मे बी यहाँ पे सिविल सोसाइटी जो है उसको खा जाए, है कि नहीं। जितना फंड दिया जा रहा है उसका वन थर्ड जो है, वन थर्ड भी नहीं बोलूँगी, मतलब कि एकदम से बहुत ही मान लीजिए कि नाइन्टी परसेंट जो फंड दिया जा रहा है उसका टेन परसेंट वो खर्च करे, बाकी के एट परसेंट जो है सबको ही पार्टनरशिप करके जो है वो लोग खा जाए। तो ऐसा नहीं किया गया। जो फंड यहाँ पे दिया गया है कोविड नाइन्टीन को यहाँ पे रिजॉल्व करने के लिए, इसी से क्राइसिस से जूझने के लिए, यहाँ पे आपका इस क्राइसिस से ओवरकम करने के लिए, तो अच्छे से उन्होंने जो है इसका इस्तेमाल भी किया। फॉर इंस्टेंस आप देखोगे तो आर टी आई पिटीशन जो है, यानी कि राइट टू इन्फॉर्मेशन पिटीशन यहाँ पे दिया गया है, जिसके थ्रू डिमांड डिटेल्स माना जा, मांगा जा रहा है कि कितने लोग और कितना यहाँ पे डोनेट हुआ है पीएम केयर्स में, ठीक है, और उसको यूटिलाइज़ किया जा रहा है तो कैसे कैसे यूटिलाइज़ किया गया। पीएम केयर जो है एक आप लोगों को पता है कि एक आपका ऑनलाइन बनाया गया जिसमें कि आप लोग को जितना भी लगता है कि आप लोग यहाँ पे सक्षम हो इसमें आप डोनेट करने के लिए तो आप खुल के कर सकते हो। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे खुल के डोनेट भी किए हैं। तो यहीं पे आरटीआई भी फाइल किया गया है, लेकिन ये आरटीआई फाइल किया गया तो, तो आप लोगों को पता है कि इसकी जो है खबर बाहर आ चुकी है कि यहाँ पे पीएमओ के द्वारा कहा गया है कि पीएम केयर्स में जितना भी फंड आपका डोनेट हुआ है ये आरटीआई के परव्यू में नहीं आता है और ये जो है आपका जो भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है उसको डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। मतलब कि जनता की पैसे है और यहाँ पे जनता को ही नहीं बताया जाएगा कि आपने जो पैसा दिया उसका हम लोग क्या कर रहे हैं। तो ये भी एक बात निकल कर आया था, वेरी फनी है, मतलब कि क्या ही बोलूँ, मुझे तो बहुत ही अजीब लगा। पता बताना चाहिए था क्योंकि बताना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है कि फ़ंड में जितने भी हम लोग यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो हम लोग के लिए कितना खर्च किया गया, कहाँ खर्च किया गया, तो ये डिटेल बताना चाहिए था। बट सरकार ऐसा काम करती है तो ऐसा लगता है कि सरकार ही यहाँ पे ज़्यादा सबसे ज़्यादा करप्शन में संलिप्त है, है कि नहीं। तो चलिए कोई भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को बस इतना ही पता है। नेक्स्ट जो हम लोग मई मंथ की डिस्कस करेंगे तो उसमें पता चल जाएगा कि जो आरटीआई फाइल हुआ तो उसमें क्या क्या हुआ, ठीक है। वैसे आप लोग अगर डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो तो आप लोग तो अवेयर होंगे ही। चलिए देखते हैं कि चैलेंजेस क्या क्या है। यानी कि अब तक तो हम लोग देख रहे हैं कि सिविल सोसाइटी जो है बहुत अच्छा काम किए, सिविल सोसाइटी का यहाँ पे बहुत ज़्यादा योगदान रहा, लेकिन फिर भी कुछ कुछ चैलेंजेस यहाँ पे थी जो सिविल सोसाइटी के द्वारा यहाँ पे फेस करना पड़ा। During the ongoing pandemic civil society जो है बहुत सारे कॉन्स्टेंट भी फेस किए हैं और वो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि अपने काम को कैरी आउट करने में, और ये कैरी आउट कब किया जा रहा था, लॉकडाउन में, डिस्टेंस मेंटेन करना है, क्वारंटीन मेजर्स है, तो ये सारे काम, ये सारी चीज़ों के बीच में भी जो है ना यहाँ पे सिविल सोसाइटी ने अपना काम किया था। सबसे पहला है कि कंसर्न जो कि अकाउंटेबिलिटी से रिलेटेड है। ये जो क्रैकडाउन हुआ, थाउजेंड ऑफ एनजीओ जो है रिसेंट ईयर में, उनकी पोजीशन आप देखोगे सीएसओ में है और एक margin of administrative decision making है। बहुत सारे एनजीओ जो है ना उनको क्रिटिसाइज़ किया गया कि वो करप्ट हो गए हैं, वॉयलेट कर रहे हैं, यानी कि वो जो फॉरेन फंडिंग उनको दिया जाता है उनके नॉर्म्स को वॉयलेट कर रहे हैं। हम लोग पहले भी मंथली मैगजीन में ये सारी चीज़ें पढ़े थे। उसके बाद आप लोग देखोगे कि ये काफ़ी डिफिकल्ट हो गया था सीएसओ के लिए कि वो गवर्नमेंट की अकाउंटेबल जो है इस तरीके से क्राइसिस टाइम में वो होल्ड करके चले, जिसमें कि यहाँ पे क्रेडिबिलिटी को भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करना था। तो ये भी एक तरीके का कंसर्न है, जैसे कि बहुत सारे एनजीओ जो है करप्ट है, उनके पास जो फंडिंग आती है वो सही तरीके से काम नहीं करते हैं, अपने लिए वो उड़ा देते हैं, तो इस तरीके का भी आप लोग देखने को मिलेगा। तो ये सारे केस तो निकल कर आती ही है, लेकिन इस समय जो है आप लोग को एनजीओ को चूज़ करना है, किस एनजीओ को किस तरीके से काम देना है, तो ये भी एक बिग चैलेंज हो जाती है कि कैसे आप ट्रस्ट कर सकते हो एनजीओ के ऊपर। तो ये भी एक तरीके का चैलेंजेस है जो कि फेस करना पड़ा था। फिर फिर उसके बाद इन्फॉर्मेशन की एक्सेस अगर हम लोग देखें तो लॉकडाउन से क्या है ना कि यहाँ पे फिजिकल एक्सेस जो इन्फॉर्मेशन का है उसको प्रिवेंट किया गया, यानी कि प्रीवियसली ये जो आपका अवेलेबल है ये काम से है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, लाइब्रेरी है, ये सारी चीज़ों से इन्फॉर्मेशन मिल जाती थी, लेकिन लॉकडाउन जो है इसको प्रिवेंट कर दी। साथ ही साथ आप लोग देखोगे कि डिजिटल कनेक्टिविटी की भी कमी देखने को मिली, क्योंकि इंटरनेट को भी रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। कुछ एरिया में ऐसा हुआ था, मोस्ट ऑफ द एरिया में ऐसा हुआ था, क्योंकि जो आपकी सेक्शन भी इम्पोज हो गई थी 144, तो इससे क्या होता है कि कर्फ्यू लग जाता है। कर्फ्यू लगने के टाइम में जो है सारे लोग घर पे बैठे हैं, तो ऑब्वियस है कि इंटरनेट की स्पीड भी स्लो हो जाती है और साथ ही साथ कहीं पे इंटरनेट को भी रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था। तो ये सारी चीज़ें भी प्रॉब्लम हो गई थी कि इन्फॉर्मेशन, सही इन्फॉर्मेशन और राइट टाइम की इन्फॉर्मेशन जो है लोगों तक नहीं पहुँच पा रही थी। डिजिटल इलिटरेसी भी है, बहुत सारे लोग और गाँव कस्बे के जो लोग हैं वो मोबाइल चलाना जानते ही नहीं, अगर मोबाइल चलाना जानते भी है तो वो इंटरनेट यूज़ करना नहीं चाहते जानते हैं। तो ये भी एक प्रॉब्लम थी कि जिससे कि उनको सही तरीके से इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पा रहा था। गेनिंग मोमेंटम, यानी कि जो सिविक सिविक की जो इनिशिएटिव है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी कि काफ़ी डिफ़िकल्ट थी कि वो यहाँ पे मोमेंटम में ले सके, यानी कि इस तरीके के क्राइसिस के टाइम में ये बहुत ही डिफ़िकल्ट हो सकता था कि मोमेंटम को गेन करें। पार्टिसिपेंट्स जो है वो भी किसी कॉज के लिए as a media public orientations जो है वो यहाँ पे किसी इमरजेंसी पे भी फोकस कर सकते थे। रेस्ट्रिक्शन आप देखोगे तो मूवमेंट पे था जिससे कि एक्टिविटीज़ को यहाँ पे प्रिवेंट किया जाए और यहाँ पे फिजिकली जो है मीट करने को रोका गया था, यानी कि पूरी तरीके से बंद था यहाँ पे आपका मूवमेंट। तो ये जो है पर्टिकुलरली आप देखोगे कि सिविल सोसाइटी जो सोशल अकाउंटेबिलिटी रोल है उसी की केस थी और साथ ही साथ सोशल अकाउंटेबिलिटी टूल्स है जिसमें कि ये जो यहाँ पे लोकल कम्युनिटीज़ है उनको इंगेज किया गया कि वो एक साथ आए और इस इनिशिएटिव में पार्टिसिपेट करें। तो ये भी एक प्रॉब्लम थी क्योंकि मूवमेंट को रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया था लेकिन सारे लोग घर से निकल नहीं पा रहे थे, वो एक साथ आकर जो है इस मूवमेंट में साथ नहीं दे पा रहे थे। तो ये सारे कुछ चैलेंजेस है जो कि सिविल सोसाइटी के द्वारा यहाँ पे आपका फॉलो किया गया, मीन्स फेस किया गया, सॉरी। अपॉर्चुनिटी क्या क्या है, यानी कि इस पेंडेमिक टाइम में क्या क्या अपॉर्चुनिटी है सिविल सोसाइटी के लिए। तो आप लोग समझ सकते हैं कि अपॉर्चुनिटी तो बहुत सारी है, यानी कि एक तरीके का पोटेंशियल है कि जिससे कि वो अपने काम की क्षमता को दिखा सके, एक ब्रॉडर पार्टिसिपेशन को बिल्ड कर सके, ऑनलाइन रिपोर्टर्स के नेटवर्क को वो बिल्ड कर सके, कुछ एक्टिविस्ट को वो अपने अंदर ला सके, साथ ही साथ यहाँ पे आपका काउंटर भी कर सकते हैं एनजीओ की जो टेंडेंसी है, तो ये सारी चीज़ों को वो जो है और ज़्यादा फ्लरिश कर सकते हैं। साथ ही ये पोटेंशियल है कि यहाँ पे वाइड स्प्रेड इंगेजमेंट होगा, क्योंकि करंट सिचुएशन से क्या है ना कि यहाँ पे आपका लोगों के द्वारा पार्टिसिपेट हो रहा है, एक ह्यूज डोनेशन देखने को मिला पीएम केयर्स फंड में, साथ ही हेल्पिंग हैंड भी बहुत सारे निकल कर आए। यहीं पे आप लोग देखोगे कि जो कि यहाँ पे माइग्रेंट लेबर को बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे थे उनके घर तक पहुँचाने में। यहीं पे आप लोग सोनू सूद जी का भी आप लोग देखे होंगे वीडियोज़ और उनकी जो आप लोग टेलीविज़न में भी देखे होंगे कि सोनू सूद जी बहुत ज़्यादा जो है हेल्प किए थे। अकेले बंदे ने बहुत अच्छा काम किया, मतलब सरकार को ये काम करना चाहिए था, बट आप लोग सोचिए कि हमारी सरकार क्या काम करती है, एक अकेले बंदे में इतना ताकत कि वो कितने सारे लोगों को जो है घर पहुंचा दिए, वो भी माइग्रेंट लेबर को। तो ये एक पोटेंशियल था कि काफ़ी लोग जो है इंगेज हो पाए यहाँ पे। साथ ही साथ यहाँ पे सिविल सोसाइटी के लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपका जो है एक पोटेंशियल था। साथ ही एक न्यू अलायंस की भी बिल्डिंग हुई, क्योंकि आप लोग देखते हो कि यहाँ पे जो सिविल सोसाइटी आपकी ऑर्गेनाइजेशन है एनजीओ के बियॉन्ड भी बहुत अदर टाइप्स के भी होते हैं। तो एक कुछ प्रोफेशनल यहाँ पे एसोसिएशन भी होते हैं, जैसे कि नर्सेज की यूनियन होती है, अदर मेंबरशिप बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, तो उनके साथ भी यहाँ पे जुड़ने का मौका मिला। एक अच्छा खासा गुड कम्युनिकेशन स्ट्रक्चर यहाँ पे क्रिएट हो पाया, इंगेज हो पाया डिफिकल्ट पीपल से, डिफरेंट पीपल से, वो भी किस तरीके से कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स को मॉनिटर करना है, ओवरकम करना है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे निकल कर आई। साथ ही एकदम न्यू न्यू प्लेटफॉर्म आपका निकल कर आया, डिजिटल सिविक इंगेजमेंट हो गया, क्योंकि सारे लोग घर पे बैठे हैं तो उनके लिए जो है सबसे बेसिक सा चीज़ था कि डिजिटली वो सारा काम करे, ऑनलाइन पे ज़्यादा फोकस करे। तो डिजिटाइजेशन का जो फंडा है ना वो यहाँ पे आपका ज़्यादा से ज़्यादा निकल कर आया। बहुत सारे एग्जाम्पल्स है कि किस तरीके से सिविक इंगेजमेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी है जो कि ऑनलाइन यहाँ पे जा सकती है, अनटैप्ड रिसोर्सेज है जो कि यहाँ पे आप लोग देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे डिजिटल पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा होने लगा। इवन जो आपके सेलिब्रिटीज़ है सलमान खान वगैरह जितने भी हैं वो भी यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा कि यूट्यूब में अपने अकाउंट खोल के बैठ गए। बाकी मुझे बहुत सारे टीवी सेलिब्रिटीज़ भी दिखे जो कि अपने अकाउंट ओपन कर लिए, वो लोग अपने डेली लाइफ को शो करते थे। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जो कि ऑनलाइन आ गए, ठीक है, क्योंकि उनको ये समझ में आ गया कि ये पेंडेमिक कब खत्म होने वाला है और क्या होने वाला है, नोबडी नोज। तो वो लोगों ने अपने अल्टरनेटिव को निकाल कर ले आए। फॉर एग्जाम्पल आप लोग देख सकते हो कि यूके में क्या है कि फ्रंट लाइन पीपीई है जो कि इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि क्या अवेलेबिलिटी है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का। स्पेन में आप देखोगे तो फ्रेन ला कर्व है जो कि यहाँ पे पब्लिश किया जाता है और हेल्प के लिए रिक्वेस्ट किया जाता है। साथ ही यहाँ पे जो फूड है, मेडिसिन है, उसको कलेक्ट करने के लिए यहाँ पे ऑफर भी दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। कल कंक्लूजन में बताया जा रहा है कि जो यूनाइटेड नेशन है वो यहाँ पे सिविल सोसाइटी को रेफर करती है as as a third sector, और ये किसके साथ है तो गवर्नमेंट के साथ और प्राइवेट बिजनेस के साथ। इस तरीके से इस टाइम में इनकी टेस्टिंग हो गई। सीएसओ जो है एक आपका की सपोर्टिंग पार्टनर जैसा निकल कर आए, वो भी स्टेट के लिए, और साथ ही साथ ये जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प की, यानी कि स्टेट को यहाँ पे और मास नंबर पे रीच करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद की है। आगे चलते चलते जो है यहाँ पे उनके पोटेंशियल्स को भी दिमाग में रखना होगा, और अब यहाँ पे ज़रूरत है कि उनको इंस्टीट्यूशनलाइज करना है कि वो यहाँ पे स्टेट के साथ अच्छा खासा इंटरेक्ट कर सके। और ये सिर्फ ओनली नहीं है, इससे उनकी लेजिटिमेशन नहीं इंक्रीज़ होगी, बट उनको एक नया पाथ मिलेगा जिससे कि वो और ज़्यादा बढ़ेंगे और ज़्यादा वो डीपर कॉपरेट करेंगे। तो बहुत ही अच्छी यहाँ पे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन की भी कॉन्ट्रीब्यूशंस देखने को मिली, जो कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत भी था और वो एक सही समय पे जो है, यहाँ पे काम भी आए, है कि नहीं। अब यहाँ पे फिर नेक्स्ट देखते हैं जो कि कोविड नाइन्टीन की है। COVID nineteen and India's legal framework. So what is this all about? तो यहाँ पे अब हम लोग देखें कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे कौन-कौन सी ऐसी लीगल फ्रेमवर्क निकल कर आई, यानी कि कौन से कानून यहाँ पे आपका इस्तेमाल किया गया। लॉकडाउन जो लगाया जाता था वो किस कानून के तहत लगाया जाता था, हमें जो बाहर रेस्ट्रिक्शंस थी मूवमेंट में वो कौन सी कानून थी, इंडियन पीनल कोड के बहुत सारे सेक्शंस अप्लाई हुए तो किस किस जगह पे अप्लाई हुए, तो ये सारी चीज़ें हम लोग देखने वाले हैं। ऑनगोइंग जो हमारी पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन है वो यहाँ पे हाईलाइट करती है कुछ गैप जो कि इंडिया की डोमेस्टिक लॉज में है और जो ज़रूरत था, यानी कि हम लोग भी ऐसा बहुत सारे हिंदू आर्टिकल्स में आप भी पढ़े होंगे कि बहुत सारे कानून की ऐसी ज़रूरत थी और इससे ये भी पता चला कि हमारे कंट्री में कितने सारे कानून की ज़रूरत है डिजास्टर को मैनेज करने के लिए। तो यहाँ पे देखते हैं कि क्या-क्या और ज़रूरत है और किस-किस कानून का इस्तेमाल किया गया। तो कुछ बैकग्राउंड देख लेते हैं इशू को लेके। पब्लिक ऑर्डर और हेल्थ की बात करें तो ये कहाँ आती है, ये स्टेट स्टेट लेवल पे आती है, स्टेट लिस्ट में आती है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आपको देखने को मिलेगा कि तीन तरीके के लिस्ट होती है, जिसमें कि आप लोगों को देखने को मिलेगा सेवेंथ शेड्यूल के अंदर स्टेट लिस्ट है, जिसमें कि आपका जो है स्टेट लेजिस्लेचर यहाँ पे काम करते हैं, वो यहाँ पे कानून बनाते हैं। सेंट्रल लिस्ट है जिसमें कि आपके पार्लियामेंट कानून बनाते हैं, और एक है कंकरेंट लिस्ट जिसमें कि सेंटर और स्टेट के जो यहाँ पे आपके पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर है दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। तो यहाँ पे जो आपका बेसिकली आता है पब्लिक ऑर्डर और जो हेल्थ है ना, वो सब्जेक्ट आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में स्टेट के अंदर आती है। और यहाँ पे आप लोग बहुत सारे स्टेट्स आप देखोगे कि epidemic disease act nine eighteen ninety की है, जो कि यहाँ पे इसके थ्रू ऑर्डर पास करती है, कुछ गाइडलाइंस देती है कि कैसे सोशल डिस्टेंसिंग मेजर्स लेकर आना है और क्लोजर्स है इस्टेब्लिशमेंट का और लिमिटेशंस कैसे एक्टिविटीज़ में रखना है। तो ये काम आपका जो किया गया था ये एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट 1897 के थ्रू किया गया था। अब आपसे पूछ लिया जाए कि सोशल डिस्टेंसिंग जो है ये आपका मेंटेन करने के लिए किस कानून के तहत कहा गया था, तो एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट 1897 के तहत। सेकंड जो यहाँ पे कानून इस्तेमाल हुआ था वो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लगाया गया था और एक ब्लैंकेट जो लॉकडाउन लगाया गया था ना वो आपका यहाँ पे इस कानून के थ्रू लगाया गया था, ठीक है। थर्ड थर्ड यहाँ पे आप देखोगे कि सेवेंथ शेड्यूल के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन में है उसमें आपका एक्सप्लिसिट एंट्री नहीं रखा गया है डिजास्टर मैनेजमेंट का, तो पार्लियामेंट को यहाँ पे रिस्टो रिसोर्ट करना चाहिए जो कंकरेंट लिस्ट है, यानी कि social security, social insurance, employment, unemployment, ये सारी चीज़ें ट्रिगर पोजीशन प्रोविजंस है जो कि इस एक्ट की है। साथ ही फ्रेगमेंटेड मैनर अगर हम लोग देखें जिसमें कि ये लीगल प्रोविजंस जो है आपका इन्वोक करती है कुछ हाईलाइट, यानी कि कैसे यहाँ पे कमी है क्लैरिटी की, कि कैसे यहाँ पे जो है सेंटर और स्टेट जो है अपने रोल्स को इंटरप्रेट करते हैं वो भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो यहाँ पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स हैं जो कि ये एडवोकेट कर रहे थे कि यहाँ पे एक अच्छा खासा लीगल फ्रेमवर्क होना चाहिए जिससे कि इस तरीके के सिमिलर सिचुएशंस में वो इसको डील कर सके। साथ ही इंडियन पीनल कोड भी देख लीजिए जो कि यहाँ पे कोविड नाइन्टीन के टाइम में इस्तेमाल हुआ है। तो सबसे पहला है सेक्शन 271। 271 अगर आईपीसी की देखें तो वो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि क्वारंटाइन रूल जो यहाँ पे आपका है, अगर कोई इसको डिसओबे करते हैं तो उसको पनिश किया जाएगा, यानी कि उनको जेल भी होगी और फाइन भी देना पड़ेगा। सेक्शन 269 है जो कि यहाँ पे कहा गया है कि नेग्लिजेंट, नेग्लिजेंट, नेग्लिजेंट आपका एक्ट है जो कि आपका इन्फेक्शंस डिजीज़ के इन्फेक्शंस को स्प्रेड कर रहे हैं, यानी कि आप लोग जो है मान लो कि मास्क नहीं पहन रहे हो, कहीं पे भी थूक दे रहे हो, किसी को भी आप लोग गले लगा रहे हो या फिर ज़बरदस्ती आप टच कर रहे हो किसी को भी और मतलब कि स्नीज़ कर दे रहे हो, तो ये सारी चीज़ें क्या है ना कि एक आपका एक काम है जिसके थ्रू आप लोग इस डिजीज़ को स्प्रेड कर रहे हो। बहुत सारी चीज़ें तो हम लोग भी देखे थे न्यूज़ में कि लोग जो है सब्जियों में थूक लगा लगा के बेच रहे थे, साथ ही नोट्स में भी जो है थूक लगा के कहीं भी नोट्स फेंक दे रहे थे, क्योंकि नोट्स जो गिरे रहते तो मोस्टली लोग उठा ही लेते हैं, तो इस तरीके का कभी काम किया जा रहा था, तो इसको भी पेनलाइज किया जाएगा 269 के तहत। एक और यहाँ पे आपकी सेक्शन निकल कर आई जो कि है 188, ये तो काफ़ी न्यूज़ में भी थी। ये क्या है ना कि ये डिफ़ॉल्टर के लिए है, जो कि यहाँ पे जो पब्लिक सर्वेंट का जो ऑर्डर दिया जा रहा है अगर वो इसको डिसोबे कर रहे हैं लॉकडाउन के टाइम में तो उनको यहाँ पे जो है सेक्शन 188 का यहाँ पे प्रावधान लगाया जा रहा था। तो ये तीनों याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट और इसके लिमिटेशंस को जानना। तो इस कानून के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, क्योंकि पूरे जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है तब से हम लोग यही कानून पढ़ रहे हैं, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट कानून देख रहे हैं, तो इसके बारे में डिटेल्स प्रोविजंस तो आपको पता होना चाहिए। ये जो कानून है ये आपका कब से आया है, जब आपका देखने को मिलेगा कि एक बबोनिक प्लेग जो है बॉम्बे में आपका आउटब्रेक हुआ था तब से ये कानून बनाया गया था। तो ये ध्यान रखना है कि किस लिए ये कानून बनाया गया था।
ये कॉलोनियल एरा की कानून है, इंडिया की सॉलिडरी सॉलिड सॉलिटरी यहाँ पे लॉ है जो कि हिस्टोरिकली ये यूज़ किया गया था और यहाँ पे जो फ्रेमवर्क तैयार किया गया था इसमें बहुत सारे डिजीज़ के स्प्रेड को रखा गया है, जैसे कि कॉलरा और मलेरिया को भी इंक्लूड किया गया है। ये जो कानून है ये आपका सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को ऑथराइज़ करते हैं कि कुछ एक्सेप्शनल मेजर्स वो ले सकते हैं और रेगुलेशंस भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं सिटीजन्स के लिए, जिससे कि ये डिजीज़ जो है आपका फैले ना। सेक्शन टू अगर इस कानून का आप देखोगे तो यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट जो है कुछ मेजर्स ले सकती है, कुछ रेगुलेशंस भी प्रिस्क्राइब कर सकती है। अगर उनको पर्सन के ट्रैवलिंग पे अगर कोई इंस्पेक्शंस करना है तो वो भी कर सकते हैं। जैसे ये देखा जा रहा था ना, यहाँ पे भी चेक किया जा रहा था, सबसे पूछा जा रहा था कि आपने जो है कहीं दूसरे स्टेट में जो है दूसरे कंट्री में आपने कभी ट्रैवल किया है कि नहीं, लास्ट टू मंथ में ट्रैवल किया है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ भी जो है यहाँ पे आपका पूछा जा सकता है, वो भी इस कानून के तहत। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भी स्पेसिफाई किया गया है जिसको यहाँ पे फेस किया जाएगा अगर कोई भी इस कानून को वायलेट करते हैं। साथ ही साथ एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट की अगर बात करें तो यहाँ पे डेफिशिएंट है, यानी कि तीन रीज़न के कारण ये बताया गया कि इसमें कमी है। तो देख लेते हैं कि तीनों रीज़न क्या है। सबसे पहला रीज़न है कि ये जो लॉ है ना, ये आपका कुछ चीज़ों को डिफाइन करने में फेल हो गए, यानी कि डेंजर किसको कहते हैं ये डिफाइन नहीं कर पाए, इन्फेक्शस किसको कहते हैं ये डिफाइन नहीं कर पाए, कंटेजियस डिजीज़ कौन कौन सी है ये डिफाइन नहीं कर पाए, और एपिडेमिक किसे कहते हैं ये डिफाइन नहीं कर पाए। तो सबसे पहली फेल तो यहाँ पर यही है। सेकंड लिमिटेशंस क्या है? सेकंड लिमिटेशंस यही है कि जो यहाँ पे आपकी एपिडेमिक डिजास्टर डिजीज़ एक्ट है इसमें कोई भी प्रोविज़न नहीं है आइसोलेशन को लेकर और सिक्वेंसिंग जो भी रिक्वायर्ड होना चाहिए कि कैसे यहाँ पे ड्रग्स और वैक्सीन वगैरह देना चाहिए, क्या क्वारंटीन मेजर्स होना चाहिए, क्या दूसरी यहाँ पे प्रिवेंटिव स्टेप्स लेना चाहिए, तो ये सारी चीज़ों का भी डिस्क्रिप्शन इसमें नहीं देखने को मिलेगा। थर्ड यहाँ पे क्या कमी है? थर्ड कमी ये है कि इस कानून जो है ना ये सिर्फ एम्फसाइज करती है और पावर जो है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया है, वो भी एपिडेमिक में। साथ ही साथ यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट की ड्यूटीज़ यहाँ पे प्रिस्क्राइब नहीं की है कि वो इस एपिडेमिक को कैसे प्रिवेंट करेंगे, कैसे कंट्रोल करेंगे। ना ही यहाँ पे स्टेट को भी ऐसा कहा गया है कि सिटीजन्स की राइट है कि वो यहाँ पे जो है अच्छा खासा काम कर सके इस सिग्निफिकेंट डिजीज़ आउटब्रेक में, यानी कि सिर्फ पावर आपके पास किसके किसको दिया गया, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया। इसलिए ये तीन तरीके की कमी देखने को मिल रही है इस एक्ट के तहत। साथ ही अब यहाँ पे देखते हैं दूसरी एक्ट आ गई है, यानी कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 और एसोसिएटेड इश्यूज़ क्या है ये भी देख लेते हैं। सबसे पहला है कि जो कोविड नाइन्टीन है उसको डिक्लेयर किया गया था एज ए नोटिफाइड डिजास्टर और यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को अलाउ किया गया था कि वो अपने पावर को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, यानी कि वो यहाँ पे कुछ पॉलिसीज़ ला सकते हैं, प्लान कर सकते हैं, गाइडलाइन ला लेकर आ सकते हैं डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, जिससे कि एक सही टाइम पे जो है ना यहाँ पे एक इफेक्टिव रिस्पॉन्स दिया जा सके। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 की अगर सेक्शन 72 की बात करें तो यहाँ पे कुछ प्रोविजन भी इस एक्ट में प्रोवाइड किया गया है कि ओवर राइटिंग इफेक्ट भी है, वो भी दूसरे कानून से जो है यहाँ पे आपका कोलैप्स कर रहा है। साथ ही यहाँ पे थर्ड पॉइंट ये कहा जा रहा है कि जो नोटिफिकेशन है, गाइडलाइन है, सर्कुलर है, क्लैरिफिकेशन है, ये सारी चीज़ें इशू किया गया है सेंटर के द्वारा। और साथ ही साथ यहाँ पे थोड़ी बहुत कोऑर्डिनेशन है, फॉर थॉट भी है कि किस तरीके से इस कॉन्सिक्वेंसेस को इम्प्लीमेंट भी करना है, तो ये सारी चीज़ें भी रखी गई है। साथ ही इशूज़ है कि यहाँ पे जो आपका डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसको यहाँ पे एक कैटल ब्लैंच के जैसा नहीं देखना चाहिए। यानी कि यहाँ पे आपका इस तरीके से नहीं देखना चाहिए कि बस यहाँ पे डिजीज़ आ गया, उस समय जो है काम हो गया तो ख़त्म, उसके बाद जो है इस एक्ट से कुछ लेना देना नहीं है। यानी कि टाइम टू टाइम इसमें किस तरीके की आप लोग देखते हो कि हर समय जो कोई, कोई भी आपकी डिजीज़ आती है तो उसकी नेचर अलग होती है, तो जो उस समय की रिक्वायरमेंट है उस समय आपको अमेंड करना चाहिए। जैसे कि आप लोग कोरोना वायरस देख सकते हो, इसमें इतना ज़्यादा आप लोग देख सकते हो कि पूरे वर्ल्ड को इसने अपने चपेट में ले लिया। इतना जो है बड़े लेवल पे महामारी जो है बहुत ही कम डिजीज़ फैला पाई है। तो इसलिए यहाँ पे आप लोग देखोगे कि इसके लिए कुछ अलग मेजर्स लेना होगा, तो इस चीज़ों को यहाँ पे अमेंड करना होगा। तो यहाँ पे ये काम करने की ज़रूरत है, बट ऐसा नहीं किया जाता है। अब देखते हैं कि पहले की क्या-क्या इनिशिएटिव है और कुछ और रिकमेंडेशंस भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहले अगर बात करें पब्लिक हेल्थ बिल यहाँ पे आपका जो है ड्राफ्ट किया गया है कि पब्लिक हेल्थ प्रिवेंशन करना है, कंट्रोल करना है, मैनेजमेंट करना है एपिडेमिक की, बायो टेररिज्म की और डिजास्टर की। तो यहाँ पे एपिडेमिक कहा जा रहा है, समटाइम्स पैंडेमिक देख रहे हैं, समटाइम्स एपिडेमिक देख रहे हैं, है कि नहीं? तो कंफ्यूज मत होइए, अगर आप लोग मार्च मंथ की CRENT AFFAIRS देखे होंगे तो आप लोग को क्लियर हो गया होगा, अगर नहीं देखे हो तो मैं यहाँ पे बताती हूँ। एपिडेमिक होता है कि मान लीजिए कोई भी डिजीज़ है, अगर वो आपका एक पर्टिकुलर टाइम में मास नंबर ऑफ पीपल्स में अगर ये स्प्रेड हो जाता है और साथ ही साथ आपको देखने को मिलेगा कि जो इसकी रेट ऑफ इन्फेक्शंस जो स्प्रेड होने की है वो बहुत तेज़ी से है, तब इस, इस डिजीज़ को हम लोग एपिडेमिक कहते हैं। लेकिन जब ये आपकी डिजीज़ जो है और ज़्यादा भयानक रूप ले लेती है, पूरे वर्ल्ड में जब ये अपना जो है भयानक रूप ले लेती है, इससे नंबर ऑफ डेथ्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और इसको जो है आपका रोक पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है विदाउट वैक्सीन, तो इसको हम लोग कहते हैं पेंडेमिक। पेंडेमिक में आप लोग का क्या होता है कि पूरे वर्ल्ड वाइड ये आपका फैला हुआ है, सारे लोग इसके चपेट में आ चुके हैं, मैक्सिमम लोग इसके चपेट में आ चुके हैं, नंबर ऑफ डेथ बहुत ज़्यादा है और वैक्सीन है नहीं और एक न्यू तरीके का डिजीज़ है। So then it is come, it comes under the pandemic. Okay, तो एपिडेमिक और पेंडेमिक आप लोग को पता होना चाहिए। एक होता है इंडेमिक। तो इंडेमिक क्या होता है कि मान लीजिए कि कोई इंडेमिक कहने का मतलब है कि एक पर्टिकुलर जगह पे ही आपका वो डिजीज़ जो है एक पर्टिकुलर टाइम पे फैला, लेकिन बार बार वो फिर से रिकर, रिकर होता है, क्योंकि आप लोग को पता है कि वायरस जो है बार बार आते हैं, अपने नेचर को भी चेंज कर करके वो जो है आ, हमेशा ज़िंदा रहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि उसको इंडेमिक कहते हैं अगर कोई पर्टिकुलर जगह पे वो डिजीज़ आपकी फैलती है और उसकी जो रेट ऑफ इन्फेक्शन स्प्रेड है वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्स्टेंट होती है, यानी कि वो जितना ज़्यादा आपका जो नहीं बढ़ता है, ठीक है। तो इस तरीके का पब्लिक हेल्थ बिल को ड्राफ्ट किया गया है। यूनियन मिनिस्ट्री जो हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की है वो 2017 में इसको लेकर आई थी, जिससे कि कोई भी गैप अगर पब्लिक हेल्थ में है तो उसको यहाँ पे कम किया जाएगा। ये जॉइंटली आपका प्रिपेयर किया गया था national centre for disaster control और directorate general of health service के द्वारा। साथ ही यहाँ पे ट्राई किया गया था कि जो भी यहाँ पे हमारे लोकल गवर्नमेंट को एम्पावर करने की ज़रूरत है वो सारी चीज़ें यहाँ पे की जाएगी। यहाँ पे ये भी एक्सपेक्ट लगाया जा रहा था कि इस कानून के इम्प्लीमेंटेशन से जो पुराने एपिडेमिक डिजीज़ एक्ट 1897 के वो ख़त्म हो जाएंगे और ये बिल जो है ना आपका अब तक जो है आपका टेबल नहीं किया गया है पार्लियामेंट में। तो ये भी आप देख सकते हो कि इतना अच्छा खासा यहाँ पे लेकर आया गया, लेकिन अब तक इसको जो है पास नहीं किया गया।
सेकंड यहाँ पे आप लोग देख लो कि नेशनल हेल्थ बिल 2009 में लाया गया था। इसमें भी सेम आपका टारगेट था, एक अच्छा खासा लीगल फ्रेमवर्क किया गया था कि कैसे एसेंशियल पब्लिक हेल्थ सर्विस यहाँ पे प्रोवाइड करे और हेल्थ को यहाँ पे रिकॉग्नाइज करके जो कि फंडामेंटल राइट होती है लोगों की, तो ये भी चीज़ आपका रहा। इसको भी कंसीडर किया गया था स्टेट के द्वारा। लेकिन यहाँ पे आप लोग देखोगे कि काफ़ी यहाँ पे भी अटेम्प्ट लिया गया कि यहाँ पे स्टैट्यूट को आपका ड्राफ्ट करना जो कि कम्युनिटी हेल्थ में, जैसे कि आपका मॉडल पब्लिक हेल्थ एक्ट 1955 की है, इसको 1987 में अपडेट किया गया। यूनियन गवर्नमेंट है जिसको कि यहाँ पे ये अनेबल है कि वो यहाँ पे स्टेट को कन्विंस कर सके कि इस तरीके के कानून को वो अडॉप्ट करे, क्योंकि हेल्थ जो है वो आपका स्टेट सब्जेक्ट के अंदर आता है। फिर यहाँ पे सेकंड एआरसी कमीशन आप देखोगे कि सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है जो कि यहाँ पे रिकमेंड किया गया था इनके द्वारा कि एक न्यू एंट्री को ऐड करना चाहिए कंकरेंट लिस्ट में, वो भी किस लिए, तो management of disaster and emergency के लिए, नेचर और मैन मेड के लिए। तो इससे क्या होगा कि इससे रिकमेंड किया गया था आपका नेशनल कमीशन के द्वारा कि वो यहाँ पे वर्किंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को रिव्यू करेगी और बाद में ministry of home affairs task force के द्वारा इसको सेटअप भी किया गया था कि वो यहाँ पे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को जो है रिव्यू करेगी। तो ये सारा काम तो आपका पहले इनिशिएटिव लिया गया था और रिकमेंडेशन भी दिया गया था, लेकिन इसमें जो है कोई काम आपका सक्सेस होकर नहीं निकला है। कंक्लूजन में देख लेते हैं, कंक्लूजन में यही बताया जा रहा है कि इन कंट्री जिसमें कि रूल ऑफ लॉ के द्वारा यहाँ पे गवर्न किया गया है, तो काफ़ी एसेंशियल है कि सारी पावर को जो है एक्सरसाइज करना चाहिए उस तरीके से जिसमें कि कॉन्स्टिट्यूशनली ग्राउंडेड है, यानी कि जो भी संविधान में कहा गया है, रूल ऑफ लॉ कहने का मतलब है कि जो भी संविधान में कहा गया है, कानून में आपका रखा गया है, उसी हिसाब से इसको जो है आपका एक्सरसाइज करना चाहिए। तो आप लोग को ये पता है कि हमारे कंट्री में जो भी काम होता है वो यहाँ पर संविधान के द्वारा ही होता है, जो भी लिखा है उसी को हम लोग मानते हैं। साथ ही साथ स्टेट और जो थर्ड टियर गवर्नमेंट है उनको भी यहाँ पे जो है एक लीड में लेना चाहिए जिसके थ्रू वो पब्लिक हेल्थ क्राइसिस को टैकल कर सके। कोविड नाइन्टीन जो पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी है वो यहाँ पे यूनियन गवर्नमेंट को प्रोवाइड करेगी एक रेयर अपॉर्चुनिटी जिसके थ्रू कंट्रीज़ की जो लॉज है उसको अपडेट किया जाएगा और एक न्यू तरीका लेकर आएंगे जिसके थ्रू हेल्थ इमरजेंसीज को बेटर तरीके से यहाँ पे एड्रेस किया जाएगा और जिसको इंडिया जो है ना फ्यूचर में भी फेस कर सकती है। साथ साथ हम लोग देखिए कि यहाँ पे ग्लोबल जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है उससे हम लोग सीख कर चल सकते हैं। तो इसमें पहला जो है कनाडा है, इमरजेंसी मेजर्स और जो इमरजेंसी मैनेजमेंट है फेडरल लेवल पे, ये आपका इमरजेंसी एक्ट 1988 और इमरजेंसी मैनेजमेंट एक्ट 2007 के थ्रू इसको गवर्न किया जाता है। बहुत सारे जो प्रोविंसेस है ना उनका अपना खुद का हेल्थ एक्ट है जो कि यहाँ पे कुछ मेजर्स लेते हैं कि कैसे उनको इंप्लीमेंट करना है अगर कोई भी हेल्थ इमरजेंसी आती है। और मोस्ट जो यहाँ पे हेल्थ क्राइसिस है कनाडा में वो यहाँ पे प्रोविंशियल लेवल पे हैंडल किया जाता है और सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कोऑर्डिनेट करके। वहीं अगर ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो नेशनल हेल्थ सिक्योरिटी एक्ट 2007 है जो कि यहाँ पे कुछ प्रोसेसेस को, स्ट्रक्चर्स को एक जगह रखती है और यहाँ पे अगर कोई भी तरीके का नेशनल हेल्थ इमरजेंसी है उसको डील किया जाता है और डेजिग्नेट किया जाता है एंटिटीज़ को जो भी यहाँ पे कोऑर्डिनेशंस प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ वो यहाँ पे सारे नेशनल लेवल पे और प्रोविंसेस में कि वो अपने खुद के कानून को अप्लाई करे, जुरिस्डिक्शनल यहाँ पे रिस्पॉन्स दे और कोऑर्डिनेशन प्रोसेस लेकर आए।
तो ये आपका जो है ऑस्ट्रेलिया का है। वहीं इंग्लैंड का आप देखना चाहते हो तो public health control of disease act 1984 है, जो कि यहाँ पे आपका लाया गया था, जिसका एम था कि एक स्पेसिफिक फंक्शंस होना चाहिए डिफरेंट अथॉरिटीज़ के लिए कि अगर कोई नेशनल हेल्थ इमरजेंसी आती है तो ये कानून जो है ना एक क्लियर हिरारिकल चेन यहाँ पे देती है कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी रिस्पॉन्ड किस तरीके से करना है अगर यहाँ पे कोई भी हेल्थ चैलेंज को डील करना है तो। यानी कि डिफरेंट कंट्रीज़ में आप लोग देख सकते हो कि हेल्थ इमरजेंसी के लिए एक अच्छा खासा कानून है, बट हमारे यहाँ एक अच्छा खासा कानून नहीं है। ये जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट हम लोग लेकर आ रहे हैं वो तो डिजास्टर के लिए है। मान लीजिए कोई साइक्लोन आ रहा है, कोई फ्लड आ रही है, कहीं पे ड्राउट है, तो उस तरीके का जो है डिजास्टर्स को ले उस, उसको कैसे टैकल करना है उसको, उसके लिए कानून है। लेकिन हम लोग उसको किस में ला दिए तो हम लोग इसको जो है क्राइसिस में लेकर आए, यानी कि हेल्थ इमरजेंसी में हम लोग किस कानून को इस्तेमाल करें ये भी आप लोग देख सकते हो। एक स्पेसिफिक होना चाहिए हेल्थ इमरजेंसी के लिए, जैसे कि हर एक कंट्री में आपको देखने को मिल रहा है, है कि नहीं। आइए अब इसी से एक नेक्स्ट आर्टिकल है उसको भी देख लेते हैं। यानी कि हमारे यहाँ हेल्थ वर्कर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक ऑर्डिनेंस लाया गया था। सो व्हाट इज़ ऑर्डिनेंस, अभी तक तो हम लोग देख रहे थे एक्ट आता है, बिल आता है, ठीक है। तो देखिए जब भी कोई ऐसा प्रावधान लाना होता है कि कुछ चेंजेस लाना है या फिर कुछ नया कानून लाना है, तो जो लोकसभा और राज्यसभा में जो आपके सेंट्रल लेवल पे और स्टेट लेवल पे जो आपका स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल में जो पास होता है वो एक बिल के रूप में पास होता है, ठीक है। जब ये बिल में आपका लोकसभा राज्यसभा दोनों से आपका जो है इसमें साइन हो जाता है, प्रेसिडेंट भी इसमें साइन कर देते हैं, तो ये बिल आपका एक्ट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम लोग कानून कहते हैं, और ये पूरे आपके जिस एरिया के लिए होती है उसमें वो लागू हो जाता है, ठीक है। ऑर्डिनेंस कब यहाँ पे आपका बनाया जाता है? ऑर्डिनेंस तब बनाया जाता है ना जब यहाँ पे आपकी पार्लियामेंट की सेशन नहीं होती है, यानी कि बजट सेशन, विंटर सेशन, तीन सेशन होती है ना, बजट सेशन, विंटर सेशन और मानसून सेशन, ओके। तो एक second, budget session, monsoon session और विंटर सेशन, ये तीन तरीका, ये तीन आपका सीरीज़ है। तो ये जो आपका तीन सेशन होता है, तो ये तीन सेशन की मीटिंग के अलावा जो टाइम बचता है, अगर उसमें ऐसा लगा कि नहीं कुछ इमरजेंसी है, उस समय जो है प्रेसिडेंट को अगर किसी तरीके का कानून लाना पड़ता है जिसको कि पूरे इंडिया में इंप्लीमेंट किया जाए, तो उस समय जो है ना प्रेसिडेंट को यहाँ पे आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल वन टू थ्री है जिसके तहत जो है वो यहाँ पे ऑर्डिनेंस ला सकते हैं। सेम पावर आपको गवर्नर को दिया गया है। अगर किसी स्टेट में आपका कोई भी तरीके का इमरजेंसी है, उस समय आपको कानून लाना है और उस समय स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या फिर काउंसिल सेशन में नहीं है, तब वहाँ पे क्या होता है कि टू वन थ्री आर्टिकल के तहत गवर्नर को ये पावर होती है कि वो ऑर्डिनेंस बना सकते हैं। ओके, क्लियर। तो अब आते हैं यहाँ पे देखते हैं कि ऑर्डिनेंस लाया गया है, इसलिए इस समय जो है आपका ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है, क्योंकि आप लोगों को पता है कि अभी कोई सेशन नहीं था। बजट सेशन के बाद जो है आपका एक मिड मिड पॉइंट होता है जिसमें कि आपका थोड़ा रिलैक्सेशन मोड होता है, उसके बाद अभी आपका स्टार्ट होगा मानसून सेशन। ओके, तो इसलिए इस बीच में ऑर्डिनेंस लाया गया था। तो प्रेसिडेंट जो है वो यहाँ पे बनाया था एपिडेमिक जो डिजीज़ ऑर्डिनेंस टू थाउजेंड ट्वेंटी, इसमें क्या है कि एपिडेमिक डिजीज एक्ट जो 1897 की है उसको यहाँ पे थोड़ा अमेंड किया गया है, जिसके थ्रू हेल्थ केयर सर्विस को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाएगा, प्रॉपर्टी को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाएगा और इसमें लिविंग और वर्किंग जितने भी लोग हैं जो कि यहाँ पे काम कर रहे हैं पेंडेमिक के एपिडेमिक के टाइम पे। ओके, अब देख लेते हैं इस ऑर्डिनेंस में क्या-क्या की फीचर्स रखा गया है, क्योंकि यही चीज़ें आपको जाननी है। सबसे पहले डेफिनेशन रखा गया है, यानी कि ऑर्डिनेंस यहाँ पे हेल्थ केयर सर्विस को डिफाइन करती है कि एज अ पर्सन जो कि रिस्क में है और कॉन्ट्रैक्ट में, contract means risk of contracting है एपिडेमिक डिजीज़ का, जब वो यहाँ पे अपनी ड्यूटीज़ का कैरी कर रहे हैं। जैसे कि आप लोग देखते हो कि हेल्थ वर्कर्स जितने भी डॉक्टर्स हैं, नर्स है, कंपाउंडर है या फिर कोई भी आपके जो भी हॉस्पिटल में रहते हैं, सारे क्या करते हैं कि इस समय एपिडेमिक के टाइम में जब हम लोग घर पे बैठे थे, हम लोग घर पे छुप के थे, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन कर रहे थे, तब उस समय ये डॉक्टर्स जो थे वो रियल वॉरियर्स थे, वो लोग वहाँ पे खड़े थे और जितने भी इस तरीके के डिजीज़ आपके निकल कर आ रहे थे, जो लोगों को इस तरीके के वायरस देखने को मिला था, वो इन सारे लोगों को जो है इलाज कर रहे थे, ट्रीटमेंट कर रहे थे। तो उन सारे लोगों को जो है यहाँ पे जो जिस तरीके का सर्विस वो प्रोवाइड कर रहे हैं उसको यहाँ पे हेल्थ केयर सर्विस बोल रहे हैं। कोई भी पब्लिक या क्लिनिकल हेल्थ केयर सर्विस जैसे कि डॉक्टर है, नर्स है, पैरामेडिकल वर्कर्स है, कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स है, उन सबको यहाँ पे इंक्लूड किया गया। साथ ही कोई और भी पर्सन जिनको इस कानून के अंदर एम्पावर्ड किया गया जो कि यहाँ पे काम करते हैं और इस स्प्रेड को, इस डिजीज़ को स्प्रेड करने से बचा रहे हैं, या फिर कोई और भी पर्सन जो कि डिक्लेयर किया गया है किसी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा या फिर ऑफिशियल गैजेट के थ्रू जो है उनको नोटिफिकेशन के द्वारा उनको डिक्लेयर किया गया है। तो ये सारे लोग किस में आते हैं, हेल्थ केयर सर्विस में आते हैं। साथ ही आप लोग यहाँ पे देखो एक्ट ऑफ वायलेंस, यानी कि वायलेंस का एक्ट यहाँ पे किस में कहा जा रहा है, तो यहाँ पे आपका इंक्लूड जो है ना कुछ कमिट किया जा रहा है, यानी कि अगर आप लोग हेल्थ केयर सर्विस के अगेंस्ट में कुछ कमिट कर रहे हो तो उसको वायलेंस कहा जा रहा है। जैसे कि हरासमेंट है और जो कि इम्पैक्ट हो रहा है लिविंग और वर्किंग कंडीशन में, कोई हार्म हो रहा है, इंजरी हो रहा है, किसी को हर्ट हो गई, किसी के लाइफ को डेंजर है, या फिर ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा है किसी ड्यूटीज़ को डिस्चार्ज करने में, या फिर किसी के प्रॉपर्टी को लॉस हो रहा है, डैमेज हो रहा है, हेल्थ केयर सर्विस के जो पर्सनल है उनकी डॉक्यूमेंट यहाँ पे लॉस या डैमेज हो रही है, तो ये सारी चीज़ जो है एक्ट ऑफ वायलेंस के अंदर आ गई। साथ ही साथ यहाँ पे पनिशमेंट भी है। इस वायलेंस में आप देखोगे कि ये पनिशेबल है, यानी कि इम्प्रिजमेंट है, यहाँ पे आपको जेल भी हो सकती है तीन मंथ से पाँच साल के लिए भी, और फाइन भी देना पड़ेगा पचास हज़ार से यहाँ पे आपका दो लाख रुपीज़ तक भी, जो कि कंपाउंड किया गया है विक्टिम्स के द्वारा और यहाँ पे कोर्ट के परमिशन से यहाँ पे दिया जाएगा। अगर आप लोग देखिए इन केस जो ग्रीवियस आपका हार्म है ये पनिशेबल, ये पनिशेबल होगा और इसमें आपका बढ़ा दिया गया, यानी कि ज़्यादा अगर आप और भी ज़्यादा ग्रीवियंस यानी कि और भी ज़्यादा बुरा अगर हार्म करते हो तो यहाँ पे छः मंथ से सात साल तक यहाँ पे बढ़ाया गया है। साथ ही फाइन कितना है तो एक लाख से पाँच लाख तक का। ये जो ऑफेंस है ये आपका कॉग्निजेबल भी है, नॉन बेलेबल भी है। कहने का मतलब है कि कॉग्निजेबल है, ठीक है, और यहाँ पे नॉन बेलेबल है, यानी कि आपको यहाँ पे बेल नहीं मिलेगा, ठीक है। एक बार आप पकड़े गए तो आपको जेल में डाल दिया जाएगा, उसमें आपको बेल नहीं मिलेगा। कंपेंसेशन अगर देखें, यानी कि कोई भी लोग जो कि इस ऑफेंस के आपके कॉन्विक्ट हो गए हैं इस ऑर्डिनेंस के अंदर, तो उनको क्या है कि यहाँ पे कंपेंसेशन भी देना होगा। अगर वो यहाँ पे किसी को हर्ट कर रहे हैं और हेल्थ केयर सर्विस के पर्सनल है, इस हेल्थ केयर सर्विस के पर्सनल को यहाँ पे कंपेंसेशन देना होगा अगर वो यहाँ पे किसी को हर्ट कर रहे हैं।
इन्वेस्टिगेशन अगर देखें तो ये केसेस आपका रजिस्टर किया जाएगा जिसको कि यहाँ पे पुलिस ऑफिसर के द्वारा इन्वेस्टिगेट किया जाएगा, जो कि रैंक इंस्पेक्टर के रैंक के नीचे नहीं होना चाहिए। और ये जो इन्वेस्टिगेशन है ये आपका कंप्लीट होगा थर्टी डेज़ के तहत जब से ये आपका रजिस्ट्रेशन होगा, यानी कि एफआईआर जब से लॉन्च होगी तब से थर्टी डेज़ के अंदर ये जो केस है ये इन्वेस्टिगेशन आपका पूरा हो जाएगा। ट्रायल की बात करें तो जो इंक्वायरी है और जो ट्रायल है उसको यहाँ पे कंक्लूड करना है एक साल के तहत। अगर ये कंक्लूड नहीं किया गया इस टाइम पीरियड में तो जज जो है ना वो इस रीज़न को यानी कि डिले ऑफ रीजंस को वो रिकॉर्ड करेगी और कुछ टाइम पीरियड भी एक्सटेंड कर देगी। साथ ही जो टाइम पीरियड है वो यहाँ पे आपका सिक्स मंथ से ज़्यादा एक्सटेंड नहीं होगा और जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ऑफेंस का वो यहाँ पे गिल्टी भी आपका यहाँ पे पाया जाएगा, यानी कि अगर यहाँ पे आपका बर्डन है किसी भी प्रूफ को लेकर कोई भी अपराध जो किया गया तो वो फॉल ऑन द गिल्टी होगा। अब आते हैं कि इस तरीके के ऑर्डिनेंस का हम लोग को ज़रूरत क्या पड़ा, क्योंकि हमारे यहाँ इस तरीके का कोई कानून नहीं है। बहुत सारे स्टेट है जो कि अपना स्पेशल लॉ लेकर चलते हैं जिसके थ्रू यहाँ पे अपने डॉक्टर्स और जो उनके स्टेट के जो मेडिकल पर्सनल है उनको वो प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन एक मास लेवल पे, हमारे नेशनल लेवल पे इस तरीके का कानून नहीं था। तो यहाँ पे क्या होता है ना, जनरली जो है वो यहाँ पे हरासमेंट को, जो घर पे हरासमेंट हो रही है उसको वो कवर नहीं करते, हरासमेंट जो कि वर्क प्लेस में है उसको कवर नहीं करते और सिर्फ फोकस करते हैं फिजिकल वायलेंस में। तो इसलिए इस तरीके का कानून लाने का ज़रूरत पड़ा। सेकंड है कि लो हेल्थ लिटरेसी है, लोगों को यहाँ पे जानकारी की बहुत अभाव है हमारे पॉपुलेशन में, मिथ बहुत ज़्यादा है, यानी कि लोग सोचते हैं ऐसा है कि अरे डॉक्टर्स ऐसे होते वैसे होते हैं, ये होता है वो होता है, आप लोग भी सुने होंगे जाने होंगे, तो इसको मिथ कहते हैं। फॉल्स बिलीव है, लोग जो है गलत तरीके का विश्वास भी कर लेते हैं और साथ ही साथ फेल है कि वो यहाँ पे रैशनल लॉज को, यहाँ पे रैशनल व्यूज़ को वो यहाँ पे समझ सके, तो ये भी प्रॉब्लम है। थर्ड है कि लैक ऑफ एडिक्वेट सिक्योरिटी है, यानी कि आप लोग देखते हो कि हॉस्पिटल में क्या होता है कि जब भी किसी की जान चली जाती है तो जिन जिस पेशेंट की जान चली जाती है उसके रिलेटिव्स जो है ना डॉक्टर को पकड़ के ही मारने लगते हैं, जितने भी होते हैं वहाँ के कंपाउंडर नर्स सबको मारने लगते हैं। वॉयलेंस बहुत तरीके का देखने को मिलता है, इवन जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं उसको भी फाड़ देते हैं, जला देते हैं। तो इस तरीके का जो है ना जो पेशेंट के रिलेटिव्स होते हैं उनके द्वारा भी ये देखा गया है। साथ ही डॉक्टर्स जब बाहर हॉस्पिटल के भी आते हैं तो उनको अपने लाइफ में भी बहुत ज़्यादा थ्रेट देखने को मिलता है। समटाइम्स जो है वो उस कुछ ऐसे रिलेटिव्स भी होते हैं पेशेंट के जिनका डेथ हो चुका है, तो वो डॉक्टर्स को हॉस्पिटल में कुछ नहीं करते, लेकिन जब वो बाहर आते हैं तो बाहर भी उनको मारते पीटते या इवन उनका जान भी जान भी ले लेते हैं। तो इस तरीके की जो है ये देखने को मिला है। तो सिक्योरिटी की कमी के कारण है, क्योंकि अभी आप लोग देख रहे हो केस कितना ज़्यादा आपका एक सेंसिटिव केस है। इस समय जो है डॉक्टर्स ही एक रियल वॉरियर जैसा काम किए हैं और आप लोग कह सकते हो, गर्व भी कर सकते हो कि हमारे कंट्री के इतने सारे डॉक्टर्स हैं जो कि दिन रात एक करके जो है ना पूरी हर एक जगह पे, हर एक पूरे देश के हर एक कॉर्नर में बहुत अच्छा काम किए। तो I salute to all the doctors और साथ ही साथ जितने भी यहाँ पे पैरामेडिकल्स जो भी है, अब इस हॉस्पिटल में जितने लोग हैं सीरियसली उनको सैल्यूट करना ही चाहिए। लेकिन हाँ, जो एक्ट ऑफ वायलेंस उनके अधीन होता है, मान लीजिए कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट है, वो उनका अगर डेथ हो गया तो क्या होगा, उनके जो रिलेटिव्स होंगे वो डॉक्टर को मारने पीटने लगेंगे, तो ये भी केस होने लगता है। जो डॉक्यूमेंट होगा उसको भी जला सकते हैं, फेंक सकते हैं, फाड़ सकते हैं, तो ये सारी वायलेंस होने लगती है। तो फिर इससे जो है ना कोई भी डॉक्टर काम करना नहीं चाहेंगे, वो उनको लगेगा कि नहीं अब हम अब अब आगे नहीं बढ़ना है, काम नहीं करना है, वो घर पे चले जाएंगे या फिर डॉक्टर्स के। और ये भी ये भी एक प्रॉब्लम है, आप लोग देखते ही हो, कोई भी कर सकता है, ये ह्यूमन नेचर है। तो डॉक्टर्स को सिक्योरिटी देना चाहिए, एटलीस्ट जो फील्ड में आप काम कर रहे हो आपको सिक्योर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जहाँ भी इनसिक्योर हो गए आप तो आप अपना काम भी पूरी तरीके से परफॉर्म नहीं कर पाओगे। तो यही सारी बात यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है। कंक्लूजन में बताया गया है कि जो ऑर्डिनेंस एक्ट है ये डिटरेंट है, यानी कि यहाँ पे आप देखिए कोई भी आप पेशेंट के जो भी यहाँ पे रिलेटिव होंगे उनके अंदर एक तरीके का डर तो होगा ना कि नहीं, अगर यहाँ पे डॉक्टर्स के ऊपर हाथ भी उठाते हैं या फिर डॉक्टर्स को कुछ अब्यूज़ भी करते हैं तो उनको जेल भी हो सकता है। और यहाँ पे कॉग्निजेबल है, नॉन बेलेबल है, तो आपको बेल भी नहीं मिलने वाला, क्योंकि इसको घोर अपराध के अंदर ये रख दिया गया, जो कि बहुत सही भी है, क्योंकि डॉक्टर्स जानबूझ के किसी का जान नहीं लेते। अब वो नहीं बच पा रहा इंसान, पेशेंट नहीं बच पा रहा, तो इसमें क्या कर सकते हैं, है कि नहीं। तो ये भी बात है। साथ ही साथ ये एप्लीकेबल होगा ओनली ड्यूरिंग एपिडेमिक, यानी कि ये जो ऑर्डिनेंस लाया है जब तक ये आपका कोविड नाइन्टीन चल रहा है तब तक ये एप्लीकेबल होगा। हेंस अब यहाँ पे आप लोग को ज़रूरत है कि आगे एक अच्छा खासा कानून लाना चाहिए जिससे कि ये जो हेल्थ केयर वर्कर्स के ऊपर जो परमानेंटली वॉयलेंस का इशू होता है इसको एड्रेस किया जाएगा। तो ये तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पहले ही ला ला देना चाहिए था, लेकिन हमारी सरकार के ऊपर जब तक ये वाला प्रॉब्लम वाला जब घंटा नहीं बजता है ना तब तक हमारी सरकार का आंख नहीं खुलता है। तो प्रॉब्लम यहाँ पे यही है कि टाइम से पहले कुछ भी नहीं किया जाता है, जब एकदम टाइम, एक कहते हैं ना कि सर से पानी ऊपर चला गया तभी यहाँ के लोग जो है एक्शन लेना स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देर आए दुरुस्त आए, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि हर एक हॉस्पिटल में, चाहे छोटे हॉस्पिटल हो या बड़े हॉस्पिटल हो, डॉक्टर तो मार खाते ही है। ये वाला तो बहुत हद तक देखा गया है, चाहे कोई भी डॉक्टर हो, सर्जरी डॉक्टर्स तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उनको तो इवन लाइफ का थ्रेट भी मिलता है। तो ये भी प्रॉब्लम है, क्योंकि आप लोग देखो ना, एक मिथ और यहाँ पे फॉल्स बिलीव कहा गया है ना, ये बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि हम लोग क्या होता है ना कि अगर किसी भी पेशेंट का अगर तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही सीरियस कंडीशन है, तो लोग क्या सोचते हैं ना कि डॉक्टर भगवान है, डॉक्टर बचा लेंगे। डॉक्टर भगवान थोड़ी है, डॉक्टर हमारे जैसे लोग हैं, वो बस उस लेवल का पढ़ाई किए, उस लेवल का वो प्रैक्टिस किए, तो उनको वो पता है कि वो कैसे इसको शॉर्ट आउट कर सकते हैं, लेकिन वो भगवान नहीं है। तो लोगों का बिलीव होता है कि भगवान है, वो बचा लेंगे, कुछ भी केस से जो है ना वो उनको बचा लेंगे। तो ये एक प्रॉब्लम होती है, और अगर नहीं बचा पाते हैं तो फिर उनका जो है दंगा शुरू हो जाता है। तो ये भी अलग लेवल की प्रॉब्लम है। ओके, प्रिवेंशन ऑफ वायलेंस जो है डॉक्टर्स के अगेंस्ट में मेडिकल प्रोफेशनल और जो मेडिकल इंस्टीट्यूशन बिल 2018 है इसको पास किया जाना चाहिए, और वो भी यहाँ पे कुछ प्रोविजंस हो, जैसे कि यहाँ पे टाइमली असिस्टेंस प्रोवाइड करना चाहिए जो भी विक्टिम्स है मेडिकल नेग्लिजेंस के कारण आ, या फिर मिस मैनेजमेंट का। तो यहाँ पे एक डिस्ट्रिक्ट वॉइस कमेटी भी बनाना चाहिए, जिससे क्या होगा ना कि इस तरीके के विक्टिम्स को जो है मदद मिल पाएगा और यहाँ पे एडवाइस भी मिल पाएगा। ओके, तो गाइज़ आज के लिए इतने ही रखते हैं। नेक्स्ट अभी थ्री आर्टिकल्स और बाकी है, तो हमारी एक घंटे तो पार हो गई, फिर उसके बाद आप लोगों को प्रॉब्लम हो गई, कोई ना। चलिए एक लेसन आपकी डेली आएगी, साथ ही साथ आपको अभी इसके बाद तमिलनाडु बुक की जो हिस्ट्री की इलेवंथ क्लास की है उसकी लेसन आपको देखने को मिलेगी। और फिर हम लोग मॉर्निंग में तो कुछ कोई सॉल्व करते ही Insightsias की, तो उसको करते रहिए, वो आपकी आप कंटिन्यू रहेगी। साथ ही साथ आप लोग देखोगे कि पी डी थ्री सिक्सटी फाइव की भी जितनी बची हुई लेसन है आपकी वो भी आपको प्रोवाइड होती रहेगी। तो सारी चीज़ें आपको एक साथ लेकर चलनी है, इसलिए यहाँ पे आराम आराम से आप लोग पढ़ते रहिए, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। जो क्वेश्चंस पूछी है उसका आंसर ज़रूर दीजिएगा और अगर आपको ये लेसन अच्छी लगती है तो बस लाइक कर दीजिए। आप लोग की एक लाइक से मुझे इतना मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए डेली लेसन लेकर आती हूँ, एक भी दिन मिस नहीं होता है। हार्डली कोई दिन होता होगा, मुझे लगता है कि कभी कोई महीने में मिस हो जाती होगी, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ है कि मिस मैं करती हूँ, है कि नहीं। एक लेसन तो मिनिमम आपको प्रोवाइड करती हूँ, चाहे मैं कितनी भी बिजी हूँ। तो ये बस इसलिए होता है क्योंकि आप लोग का प्यार है, आप लोग का इतना ज़्यादा सपोर्ट है, तो यही बस आप लोग दिखाते रहिए। फिर उसके बाद मैं आप लोग को जो है इतने ये जो भी है मैं आप लोग को जिस तरीके से हेल्प कर सकूँ वो हेल्प करती हूँ, ओके। और फिर भी कोई डाउट कोई सजेशन है ना तो आप फ्रीली कमेंट कर सकते हो। एंड मेक श्योर कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। सब्सक्राइब के बगल में एक घंटी होगा, बेल आइकन होगा, उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि आप लोग को नोटिफिकेशन नहीं मिलता। और इसकी PDF अगर आप लोग को चाहिए या फिर कोई भी और PDF चाहिए तो आप बस मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए जो कि Resource Point के नाम से है। मैं कई बार बता चुकी हूँ, Resource Point-UPSC हो चुका है, अब हमारा चैनल का नाम भी यहाँ पे बदल चुका है, UPSC मैं स्पेसिफाइड कर दी हूँ क्योंकि कई दिनों से मुझे थोड़ा बहुत ये आप लोग बोल भी रहे थे तो मुझे लगा कि नहीं UPSC आपको स्पेसिफाइड कर देना चाहिए, इससे बच्चों का अटेंशन ज़्यादा होता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे नेम चेंज कर दी हूँ। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।